आज का ये वीडियो सीएमए फाइनल के स्टूडेंट के लिए रेलिवेंट है। दिसंबर 2023 अटेम्प्ट में जो आपका SFM का पेपर हुआ था उसकी सजेस्टेड इंस्टीट्यूट रिलीज करना बंद कर दिया है, यानी कि सिर्फ आंसर आंसर आपको दे देते हैं, सजेस्टेड सॉल्यूशन आपको नहीं प्रोवाइड करते हैं, जिसकी वजह से स्टूडेंट को थोड़ा सा ज़्यादा परेशानी हो रहा है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इसकी जो सॉल्यूशन है उस पर डिस्कशन करेंगे। दिसंबर 2023 अटेम्प्ट, सिलेबस 2022 का इसकी जो सजेस्टेड सॉल्यूशन है ये आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। लिंक आपको मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे इसका सजेस्टेड जो है आपको प्रोवाइड कर दूंगा। ये रहा, ये सजेस्टेड है जो मैंने प्रिपेयर किया है सारे के सारे क्वेश्चंस का। तो इसकी जो एमसीक्यू है उसको हम लोग अभी डिस्कशन कर लेते हैं यहाँ पे, और जो सजेस्टेड होगा उसमें जहाँ जो यूनिक यूनिक पॉइंट है उसको डिस्कशन कर लेंगे। तो आइए फटाफट हम लोग शुरू करते हैं। हाँ जी, इसकी जो अगर आप कवरेज देखोगे, मैं इसमें थोड़ा सा एक गाइडेंस भी देना चाहूँगा आप लोगों के लिए कि दिसंबर 2023 अटेम्प्ट में सबसे ज़्यादा वेटेज उन्होंने डेरिवेटिव का दिया था और पोर्टफोलियो का। इससे पीछे अगर आप देखोगे जो कि आपका जुलाई 2022 की जो अटेम्प्ट थे उसमें 40 मार्क्स का आपका कैपिटल बजटिंग से आए थे और वहाँ पे भी फॉरेक्स 10 मार्क्स थे। दोनों अटेम्प्ट जो है फॉरेन एक्सचेंज से कम थे। तो मेरा जो एक्सपेक्टेशन है कि मे बी इस बार फॉरेन एक्सचेंज से थोड़ा सा ज़्यादा क्वेश्चन रह सकते हैं, मे बी दो क्वेश्चन हो तो आपका 16 मार्क्स से पहुँच जाएगा। सिक्योरिटी वैल्यूएशन का भी 16 मार्क्स है तो दो बनता है शेयर वैल्यूएशन। ठीक है, देखो वैसे हम कभी भी आपको ये नहीं कहते कि आप गेस करके पढ़ा करो, लेकिन एक थोड़ा सा होते हैं कि जो वेटेज वाइज देखा जाए तो वैसे तो बैलेंस पेपर बनाते हैं, आईआरएम से भी क्वेश्चन रहना चाहिए जिसमें से आपको इंटरेस्ट रेट स्वैप जो होते हैं नॉर्मली वहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा आपको पूछा गया है, तो इंटरेस्ट रेट स्वैप को भी एक बार देखिए और फॉरेक्स भी देखिएगा। फॉरेक्स में जब भी क्वेश्चन ज़्यादा पूछते हैं तो इंटर वाले सीएमए वाले आपको ज़्यादातर क्रॉस रेट पूछते हैं। बाकी तो सारा चीज़ इंपॉर्टेंट है, कुछ भी छोड़ना नहीं है, लेकिन हाँ हम ये कह सकते हैं कि अगर आपको थोड़ा सा टाइम कम लगे तो कोई क्वेश्चन थोड़ा ज़्यादा टाइम टेकिंग है, जैसे स्टडी मैट, स्टडी मैट में कुछ कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपको तीन तीन चार चार पेज में इसकी सॉल्यूशन है कैपिटल बजटिंग में, वो सारे क्वेश्चन इग्नोर कर दो। देखो जितना आपको बुक में दिया गया है उतना क्वेश्चन अगर आप सही से पढ़ लोगे तो आज तक तो ऐसा कोई अटेम्प्ट ही नहीं हुआ जिसमें क्वेश्चन ना आया हो। इवन इस अटेम्प्ट के देखोगे तो बताइए एक भी क्वेश्चन आपको नया दिख रहा है? सारे के सारे हमारे बुक के क्वेश्चन है कि नहीं है? सेवन्थ एडिशन है ये, ये सिक्स्थ एडिशन है। तो सेवन्थ एडिशन में देखो कोई भी क्वेश्चन नया था, एक भी क्वेश्चन, जब एक भी क्वेश्चन नया नहीं था तो आपको क्यों परेशान होना है, क्यों इधर उधर भटकना है, कुछ भी नहीं भटकना है। हाँ एक और चीज़ ध्यान रखने के, एक्सक्लूसिव सीए की क्वेश्चन इस अटेम्प्ट में थोड़ा सा ज़्यादा था, अप्रॉक्सीमेटली I think 49 marks की क्वेश्चन आपका एक्सक्लूसिव सीएमए का था। एक और भी बात बता दूं इसमें जो मई 2000 जो रिसेंट पास्ट की जो सीए की क्वेश्चन होती है ना, वो भी एक दो आपको डाल दिया जाता है। जैसे एमटीपी नवंबर थर्ड 2023 में सीए वालों की एमटीपी की क्वेश्चन आपके एग्जाम में डाला था, सीए वालों का मई 2023 अटेम्प्ट का क्वेश्चन आपको डाला था। तो मैं आपको एक चीज सजेस्ट करूंगा, मई 2024 की जो एमटीपी है सीए वालों का, वैसे तो उसमें नया क्वेश्चन कुछ भी नहीं था, फिर भी एक बार उसको ज़रूर देख के जाना। और इस बार का जो आपका मई 2024 की जो सीए वालों की पेपर है वो पेपर ये ज़रूर आप देख के जाइएगा, यानी कि दो एमटीपी और एक आपका जो पेपर है वो देख के ज़रूर जाना। मुझे लगता है इसमें से एक क्वेश्चन तो डाल ही देगा ये, या तो एमटीपी और जो आपका इस बार का एग्जाम है उसमें से एक क्वेश्चन तो डालता है। नॉर्मली मैंने इसका ट्रेंड देखा है। आ, ये 2016 सिलेबस था। चलिए वापस आते फटाफट हम लोग शुरू करते। आइए देखिए, पहले एमसीक्यू की बात करते हैं। जैसे आप लोगों को पता होगा कि एमसीक्यू 30 मार्क्स 70 मार्क्स का डिस्क्रिप्शन, उस 70 मार्क्स में भी एक क्वेश्चन आपके लिए चॉइस होता है, तो आप देख सकते हो। आइए देखिए, ये कह रही कि एक Rowan limited has a net present value NPV उसका 1,50,000 का, याद रखना इसका एनपीवी कितना है बताइए, 1,50,000 का। और फिर कह रहे कि this project has one financial side effect, it expands the firm's borrowing power by 5 lakh. Side effect यही है कि बोरोइंग लेके चल रहा है। डेट है इनके पास कितने का बताइएगा, 5 लाख रुपीस का। द प्रोजेक्ट लास्ट इनडेफिनेटली, इनकी लाइफ इनडेफिनेट चल रही है, so it treated as supportive perpetual debt, तो जिसकी लाइफ खत्म नहीं होगा तो परपेचुअल डेट ही माना जाएगा। If the borrowing rate is 10%, यानी कि ये आपका 10% वाले डेट थे, कहते हैं कि नेट टैक्स शील्ड यानी कि आपका जो टैक्स रेट है वो कितना परसेंट है, 35%। तो कह रही कि द आपका adjusted net present value of the project कितना होगा। अब आप एक चीज ध्यान रखना, जब उसने एडजस्टेड एनपीवी की बात कर लिया तो ये एनपीवी कौन सी था, ऑब्वियस सी बात है अगर एडजस्टेड एनपीवी पूछ रहा है तो एडजस्टेड के लिए बेस एनपीवी चाहिए होगा हमें, तो ये बेस एनपीवी, अच्छा लिखा भी इसने, ओके सॉरी मैंने मिस किया था, बेस लिख के भी दिया है, बेस एनपीवी है। तो आप मुझे बताएं एडजस्टेड एनपीवी कितना होगा, 1,50,000 plus PV of tax saving on interest. तो पीवी ऑफ टैक्स सेविंग कहाँ से लाओगे, तो आपको बता दूं अगर परपेचुअल डेट होता है तो debt amount multiply by tax rate से PV of tax saving on interest आ जाता है। हाँ जी, तो आप एक काम कर लिए, 5 लाख जो है आपका 5 लाख मल्टीप्लाई बाय 35%, तो ये आपका 1,75,000 का PV of tax saving on interest आ जाता है। तो इस तरीके से आपका जो एडजस्टेड एनपीवी आएगा ये आएगा आपका 3,25,000 के, ठीक है जी। तो 3,25,000 इसके लिए 1 जो है ये ए वाला हमारे लिए आंसर बनेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2। अब इसमें क्या कह रहे कि देखिए Avon Limited earning per share rupees 15 and growth rate of earning is 5%। याद रखना उसने ईपीएस दे दिया कितने रुपीस का, 15 का, और ग्रोथ दे दिया उसने 5% का। सिक्योरिटी वैल्यूएशन का question. The earning growth rate is expected to stay at this level in the near future, यानी कि फ्यूचर में भी यही रेट रहेगा। If its pay out ratio is 50%, यानी कि इसकी जो डिविडेंड पर शेयर है वो 50%, यानी कि 7.5 रुपीज़ का डीपीएस आ जाएगा आपका। अब कह रही कि and the cost of capital is 15%, what will be the market price of the share after 3 year. याद रखना आपको P3 निकालना है, P3 के लिए हमें चाहिए D4, क्योंकि D4 को आप डिस्काउंट करके निकालोगे, कैलकुलेशन करने को बोला है दो डेसिमल पॉइंट में। अब यहाँ कंफ्यूजन ये आ गए कि हम इसको क्या अज्यूम करके चले, DPS 0 या DPS 1। मैं आपको बोलूँगा देखो ऐसा तो होगा नहीं कि इसमें DPS 1 और 0 दोनों का आंसर मिले, ऐसा पॉसिबल नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा है तो फिर रिस्क आ जाएगा इस क्वेश्चन के अंदर, हम दूसरा कुछ नहीं कह सकते हैं, क्योंकि जब क्वेश्चन साइलेंट होती है तो आपके पास चॉइस है D0 या D1 कुछ भी अज्यूम कर सकते हैं। थोड़ा देर के लिए अगर मैं D0 assume करके चलूँ तो इस केस में चार बार हमारे को ग्रोथ ऐड करना पड़ेगा, तो 7.5 मल्टीप्लाई बाय 1 प्लस 0.05 का पावर 4, चार बार का मैंने अगर ग्रोथ ऐड कर दिया, 1.05 multiply equal to square cube 4 multiply by 7.5, यार हमारा 9.12 का अगर बात बनती है, और अगर मैं P3 निकालूँ तो P3 में आएगा 9.12 divided by discount rate minus growth, यानी कि 10% से डिवाइड करना है मुझे, तो 91.16 का आपका वैल्यू यहाँ पे हमें दिख रहा है, यानी कि ये तो मैच हो गया। लेकिन अगर क्या मैं इसको D1 assume करता 1 ईयर बाद का, तो, तो 3 साल का टाइम वैल्यू ऐड करता। मैं एक बार फिर से निकालता हूँ D4 दूसरे तरीके से। अगर मैं D1, P1, D1 assume करता तो उस केस में हमारा ये जो जाएगा पावर 3, तो 1.05 मल्टीप्लाई 2 3 मल्टीप्लाई बाय 7.5, ये बनता आपका 8.68 डिवाइडेड बाय 10%, तो डिवाइडेड बाय 10% देखो नहीं मैच हो रहे ना 86, इसका क्लियर मतलब है कि ये आपका D0 था। याद रखना ये जो आपके लिए था क्या बताइए D0। तो इस तरीके से आपको मुसीबत जो है उससे आप निपट सकते हो। लेकिन अगर इसमें दोनों आंसर दे देते, यहाँ पे 86.82 भी दे देता तो क्या करते, तो भाई ऊपर वाले का नाम लेके किसी एक में डाल देते, कुछ नहीं कर सकते हो, दूसरा कोई चॉइस नहीं है आपके पास। वैसे इस चीज़ों का क्लैरिटी रहता है, इतना आप लोग निगेटिव होने की जरूरत नहीं है। The expected return from the portfolio 16%, याद रखना आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न है पोर्टफोलियो का, है ना, कितना परसेंट है 16% में variance of the return risk squared लिख के दिया है, आपका वेरिएंस लिख के देता तो भी बताने की जरूरत नहीं था। हाँ, लेकिन एक चीज़ इसको परसेंटेज लिख के नहीं देना चाहिए था, परसेंटेज स्क्वायर होता है। लेकिन हमेशा मैंने आपको एक चीज़ बोला हुआ है, इस पे ध्यान मत दिया करो, क्योंकि थोड़ा सा कम है, इसलिए टेंशन मत लो, आप ऐसे लिखो स्टैंडर्ड डेविएशन वेरिएंस कितना है बताइए। वेरिएंस जो आपको आ रहा है, वेरिएंस आ गया आपका 285 का। तो इसमें कह रहे हैं कि बताइए इन्वेस्टर्स टॉलरेंस इज 60, तो रिस्क पेनाल्टी कितना होगा। तो रिस्क पेनाल्टी ये आपका पोर्टफोलियो का चैप्टर है जिसमें एक छोटा सा लाइन लिखा है इंस्टीट्यूट ने कि जो रिस्क पेनाल्टी होते हैं इसमें खास करके आपको, अ, पोर्टफोलियो की यूटिलिटी जो निकालना होता है, मैं यहीं पे आपको लिख दूं अगर किसी ने मिस किया हुआ है तो। जो पोर्टफोलियो का यूटिलिटी समझते हो, यूटिलिटी उपयोगिता, एक बार आपको यूटिलिटी मैंने बताया क्योंकि मेरे को सेटिस्फैक्शन कितना मिल रहा है, तो ये जो यूटिलिटी निकालने की जो आपका बात किया जाता है उसमें ये कहते हैं कि हमारा रिटर्न कितना मिल रहा है और उसमें हमारा जो रिस्क पेनल्टी कितना है उससे कितना ज़्यादा हम कमा रहे हैं। और रिस्क पेनल्टी निकालने के लिए क्या बोला कि कहते हैं कि देखो वेरिएंस जितना आपका है ना रिस्क पेनल्टी, ये variance divided by risk tolerance, risk tolerance का वैल्यू हमेशा वन टू हंड्रेड होता है। रिस्क टॉलरेंस का मतलब क्या होता है, रिस्क टॉलरेंस का वैल्यू वन टू हंड्रेड होता है, इसमें सिक्सटी बोला गया है, यानी कि वो ये कह रहे कि आप रिस्क कितना ले सकते हो, कितना झेल सकते हो। झेलना, ज़्यादा रिस्क झेलोगे मतलब ज़्यादा रिटर्न कमाने के लिए ज़्यादा रिस्क लेता है लोग, तो रिस्क टॉलरेंस हाई है मतलब आप ज़्यादा रिटर्न कमाने की एक्सपेक्टेशन रखते हो। जैसे ऑप्शन में जो ट्रेड करता है उसकी रिस्क टॉलरेंस बहुत ज़्यादा होता है, तो ज़्यादा रिटर्न कमाने के लिए ट्रेड करता है। तो कहते हैं रिस्क टॉलरेंस हमारा सिक्सटी है तो सिक्सटी से इसको डिवाइड कर दो, यानी कि आपका जो रिस्क पेनल्टी आ गया वो आपका आ गया टू एटी फाइव डिवाइडेड बाय आपका सिक्सटी, तो two eighty five divided by sixty ये बन रहा है आपका फोर पॉइंट सेवन फाइव है ना। तो ये आपका फोर पॉइंट सेवन फाइव यानी कि डी नंबर आपके आंसर होंगे। ये जो आपका है ना, तो आपका जितना रिटर्न मिलेगा ना, जितना आपका रिटर्न है सिक्योरिटी का, उसमें से आप अगर रिस्क पेनाल्टी निकाल देते हो, ठीक है जी, तो आपका ये जो आपका अमाउंट बनता है रिस्क पोर्टफोलियो की यूटिलिटी। तो हो सकता है अगले बार कहीं रिस्क यूटिलिटी पे ना क्वेश्चन पूछ दे कि अच्छा रिस्क पेनल्टी आपका इन्फॉर्मेशन दे दे और बोल आप सिक्योरिटी का रिटर्न दे दे, जैसे इसमें दे रखा है ना आपको, आ, इसमें तो एक्सपेक्टेड दे रखा है आपका, तो 16 माइनस इतना करोगे तो ये रिस्क का यूटिलिटी भी बन जाता है आपका। ओके, आइए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आउटस्टैंडिंग एनएवी निकालने की बात करें, यानी कि म्यूचुअल फंड से रिलेटेड है। अब म्यूचुअल फंड में एनएवी निकालना है हमारे को, आ, दोनों का क्या दे दिया गया है बताइए, इन्वेस्टमेंट इन द शेयर 28 का और इंडेक्स परचेज डेट का और वैल्यूएशन डेट का। तो जितने से इंडेक्स बढ़ा होगा उतने से हमारा इसका वैल्यू भी बढ़ा होगा, तो इसकी जो वैल्यू बन जाएगा, कहाँ पे पहुंचे वैल्यूएशन डेट पे, यहाँ पे, तो ये डिवाइडेड बाई ये यानी कि 2950 डिवाइडेड बाई 1750, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय 28, इसकी जो मार्केट वैल्यू बनेगा आपका 47.20 की, और इसकी जो वैल्यू बनेगी आपका ये 2475 डिवाइडेड बाय 1375 मल्टीप्लाई बाय 15, ये जाएगा आपका 27 का।
ठीक है, तो हम कह सकते हैं forty seven point two plus twenty seven जो है आपका 74.20 इसकी मार्केट वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट बनता है और इसकी जो आउटस्टैंडिंग नंबर ऑफ शेयर इतना लैक्स है, तो डिवाइडेड बाय 1.25 ये आपका बन जाएगा 59.36, यानी कि इसकी जो आंसर बनना चाहिए ये आपका। अगला कह रही कि देखिए ये आपका थियरी से रिलेटेड है। सिक्योरिटी एनालिसिस में वैसे हमने मार्केट हाइपोथेसिस से बात किया हुआ है, तो ये तो आपका न्यूमेरिकल चैप्टर जो हमने करा रखा है इसी में कवर हो जाएगा कि कॉमटेक लिमिटेड हैज, एक डायरेक्टर है कॉमटेक लिमिटेड का, has the access to inside information, private information का एक्सेस है, जैसे कुछ एक बोर्ड का एक इनसाइडर इंफॉर्मेशन, इनसाइडर न्यूज है, unable to use this information to make super normal profit. इस बेचारे के पास क्या था, इनसाइडर न्यूज होने के बावजूद भी मार्केट से पैसे नहीं बना पाता है, सुपर नॉर्मल प्रॉफिट। इसका मतलब मार्केट बहुत ज्यादा एफिशिएंट है, strong form of a market efficiency इसमें जाएगा आपका, क्योंकि आपको याद होगा कि हमने पास्ट डेटा यानी कि टेक्निकल एनालिसिस एक पॉइंट लिया था, फिर technical analysis plus publicly available information, और एक था आपका technical analysis plus publicly information plus privately information. इसमें जो है प्राइवेट प्राइवेटली अवेलेबल इंफॉर्मेशन भी होता है। अगर ये किसी भी डेटा से मार्केट में ना कमा पाए तो स्ट्रांग, अगर इसमें इन दोनों चीज़ों का इफेक्ट होता है यानी कि प्राइवेट इंफॉर्मेशन से मार्केट में पैसे बनाया जा सकता है तो आपका सेमी स्ट्रांग, और इसमें आपका आता है वीक फॉर्म में। ठीक है, तो ये आपको ऑलरेडी पता होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में कहते हैं कि Ian limited has beta of point eight zero with B S C three hundred, यानी कि ये जो बी एस सी 300 है ये आपका एक इंडेक्स हो गया। ठीक है, इस इंडेक्स के साथ इसका बीटा जो है इयान लिमिटेड का वो है 0.80 का। ठीक है, यानी कि बीटा जो है ई एल का, यानी कि ई एल का जो बीटा है वो है 0.80 का। अब क्वेश्चन में कह रहे कि each B S C worth contract is worth 100 units, यानी कि एक कॉन्ट्रैक्ट में 100, यानी कि लॉट साइज कितना चल रहा है आपका 100 यूनिट का आपका लॉट साइज है। ये क्या चल रहा है, इधर इयान इधर बिनुआ, ओके ठीक है, ये पार्टी हो गए, ये आपका कंपनी का शेयर है। Binua anticipates a bearish market in the next three month and has gone short on share market of 25,000 share. अगर बियरिश मार्केट है और अगर ये शॉर्ट कर देता है शेयर को, वैसे तो कैश सेगमेंट में स्पॉट मार्केट में कभी कोई शॉर्ट कर नहीं सकते क्योंकि उसको अगले दिन डिलीवरी देना पड़ जाएगा टी प्लस वन में, तो शेयर तो कहीं ना कहीं से इंतजाम करना पड़ेगा। अगर शेयर इंतजाम नहीं करेंगे तो वो ब्रोकर उनके बिहाफ पे ऑक्शन मार्केट से इंतजाम करके सामने वाले को डिलीवरी देंगे और उस पर कितना बड़ा नुकसान हो सकता है ये इमेजिन भी नहीं कर सकते हो, मिनिमम 20% का नुकसान तो उसको होता ही होता है जिसने शॉर्ट सेल किया हुआ है। लेकिन ठीक है, थियोरेटिकल क्वेश्चन है, हमारे घर से क्या जाता है। शॉर्ट कर दिया, कितने क्वांटिटी बताइए, 25,000 शेयर जो है ना शॉर्ट कर दिया। अब एक चीज़ सोचो, मार्केट बियरिश मार्केट है और अगर शेयर को शॉर्ट किया है ना तो हेजिंग की जरूरत ही नहीं होती, ठीक है। मन गढ़न कहानी कुछ भी मर्जी क्वेश्चन बनाते रहते हैं, ठीक है, कोई बात नहीं, क्योंकि अगर शॉर्ट किए हो और मार्केट अगर गिरेगा ना तो फायदा ही फायदा है। और आपको पता है हेजिंग करने के बाद कोई प्रॉफिट बचता नहीं है। इतना लंबा डिस्कशन क्लास में इसी बातों पे करा हुआ था, ठीक है, कोई बात नहीं। आइए वापस 25,000 शेयर को शॉर्ट कर दिए। अब ईएल का शेयर आर ट्रेडेड एट 100, ये कितने रुपये पे शेयर ट्रेड हो रही है, 100 रुपीज पे शेयर ट्रेड हो रही है। कह रहे कि 3 month future contract on BSE 300, ये इंडेक्स है, जैसे निफ्टी 50 होते हैं वैसे बीएसई 300 हो गए, इज कोटेड एट 15,500। अच्छा, यानी कि, यानी कि इसमें जो 3 मंथ फ्यूचर का जो प्राइस है वो आपका चल रहा है 15,500 का। What are the number of BSE 300 future contract to be taken by Binua if she wants to hedge price risk to the extent of 125%? आप मुझे बताइए वैल्यू ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कितना होता है। यानी कि आपको याद आ रहा होगा कि जितना हमारा BSE 300 चेंज होगा उसके कंपैरिजन में ईएल का शेयर ओनली 0.8 चेंज होंगे। तो हम क्या करते थे, जितना पोर्टफोलियो का वैल्यू है, पोर्टफोलियो का वैल्यू आपका कितना बनता है बताएंगे, 25 लाख का। तो जितना आपका पोर्टफोलियो का वैल्यू है मल्टीप्लाई बाय बीटा, और आपको हेजिंग चाहिए 125% का, ये कह रहे कि 125% का हेजिंग चाहिए तो वैल्यू फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट हो गए। और आपको पूछा गया है नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, तो इसको नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालने के लिए, ठीक है, ये वैल्यू था, इसको मैं अगर नंबर निकालने जाऊं तो उस केस में हमें डिवाइड करना पड़ेगा value of one future contract that is the 15,500 multiply by lot size 100, यानी कि आपका 15,500 मल्टीप्लाई बाय 100, ठीक है। तो इस केस में जो आपका 25 lakh multiply by 0.8 multiply by 125% divided by 15,500 divided by 100, ये आ रहा है आपका 1.61 कॉन्ट्रैक्ट। ये चल क्या रहा है भाई, ये तो दूर दूर तक कहीं पे मैच नहीं हो रही है, क्या सिस्टम है? कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो शेयर टू शेयर हेजिंग करने की बात कर रहा है? हद है भाई, कुछ भी बनाने को तैयार हो जाते हैं ये लोग यार, क्या मुसीबत। ये शायद मुझे जो क्वांटिटी टू क्वांटिटी एक क्रॉस हेजिंग कॉन्सेप्ट होता क्या है कि देखो ध्यान से, अगर कोई शेयर टू शेयर अगर हम लोग हेज करें, ध्यान से सुनिए, मान लीजिए अगर ये शेयर आपने बेचा है 25, चलो इस कॉन्सेप्ट को छोड़ के मैं शेयर टू शेयर हेजिंग की बात करूं, अगर उसमें क्या होता है, मान लीजिए आपने कोई एबीसी का शेयर खरीदा, एबीसी का शेयर आपने बाई कर लिया, मान लीजिए बाई कर लिया आपने 500 क्वांटिटी, ठीक है जी, और आप इसी के फ्यूचर से, से आप इसको हेज करना चाहते हो। आपने फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट ले लिया एबीसी शेयर का। बहुत बार क्या होता है एबीसी शेयर का फ्यूचर नहीं मिलते तो हम किसी और शेयर का फ्यूचर ले लेते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं क्रॉस हेजिंग, ठीक है, क्रॉस हेजिंग, क्योंकि अपना फ्यूचर नहीं मिल रहा है तो हम किसी और का, वैसे ही रिस्क वाले का किसी और का फ्यूचर ले लेंगे। जैसे मान लीजिए इन्फोसिस को आपको हेज करना है तो विप्रो का फ्यूचर ले लिया, क्योंकि जब क्योंकि उस दोनों के बीच में रिलेशनशिप सेम होता है, वहां पे बीटा यूज नहीं होता है वहां पे, क्योंकि ये बीटा जो होते हैं ना हमेशा सिस्टमेटिक रिस्क होते हैं, मार्केट के रिस्पेक्ट में होते हैं और इंडेक्स के रिस्पेक्ट में होते हैं। जब वो कॉन्सेप्ट अप्लाई होते हैं ना तो वहां पे बीटा यूज नहीं होते, वहां पे हेज रेशियो यूज होता है, ठीक है। कोई बात नहीं, चलो वापस आते हैं। तो होता क्या है कि देखो एबीसी फ्यूचर को हमने क्या कर दिया, मान लीजिए आपने ये खरीदा हुआ था, इसको हेज करना है तो फ्यूचर बेच दो, जब शेयर गिरेगा तो शेयर से लॉस होगा, फ्यूचर से फायदा हो जाएगा। तो हम लोग उसमें क्या करते हैं, फ्यूचर एबीसी के जो फ्यूचर है ना उसको हम लोग शॉर्ट कर देते हैं, ठीक है। एबीसी के फ्यूचर हम लोग शॉर्ट करते हैं और मान लीजिए इसकी जो लॉट साइज है ना, इसकी जो क्वांटिटी है ना, मान लीजिए 50 का आपको लॉट साइज मिलता, तो देखो क्या हुआ भाई, एक चीज बताओ, एबीसी का शेयर प्राइस और एबीसी के फ्यूचर के प्राइस में तो वैसे ही लिंकेज है, प्राइस से तो कोई लेना देना है ही नहीं, तो सीधा क्वांटिटी से हेज कर देते हैं हम। सीधा क्वांटिटी से हेज करने का मतलब क्या हो गया, 500 क्वांटिटी डिवाइड बाय 50 क्वांटिटी। भाई देखो हमारा एक लॉट चल रहा है 50 क्वांटिटी की, हमने 500 क्वांटिटी का शेयर खरीदा हुआ है, तो हमने क्या कर दिया, सीधा 500 डिवाइडेड बाय 50, यानी कि कितने लॉट ले लूं तो हम हेज हो जाएंगे। मुझे बताइए इस केस में आपका 10 लॉट में 10 नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में हम हेज हो जाते, मतलब क्या हुआ, जितना शेयर आपने खरीदा था उतना ही शेयर हमने बेच भी दिया, तो हम परफेक्ट हेज हो गए। लेकिन अब क्रॉस हेजिंग में क्या होता है, मान लीजिए एबीसी का फ्यूचर आपको अवेलेबल नहीं होता है, ठीक है। अब आप मान लीजिए एक्स वाई जेड का है, चलो मान लीजिए इसमें मैं इन्फोसिस कर देता हूँ, ठीक है, ये आपका इन्फोसिस है, I N F Y, I N F Y Infosys, मान लीजिए I N F Y ले लिया हमने, ठीक है। अब इन्फोसिस का, अब वैसे तो इन्फोसिस का फ्यूचर अवेलेबल है, सपोज कीजिए इन्फोसिस का फ्यूचर अवेलेबल नहीं होता तो आप क्या करते बताइए। अब हम जाते हैं ना विप्रो के फ्यूचर में, ध्यान से सुनिएगा। अब जब विप्रो के फ्यूचर में जाते हैं तो देखो इन्फोसिस में और विप्रो में लिंकेज तो है, लेकिन प्राइस चेंज के अंदर बिहेवियर अलग होगा, इनकी प्राइस चेंज की बिहेवियर अलग होगा, तो उसकी इन दोनों के बीच का हम लोग एक तरीके से प्राइस चेंज का रिलेशनशिप बनाते हैं, जिसको बीटा तो नहीं बोल सकते, हेज रेशियो बोलते हैं। अब मान लीजिए इन दोनों के बीच में हेज का जो रेशियो बनता है, निकालते हैं बीटा का ही फार्मूला यूज करके जो हमने पोर्टफोलियो में पढ़ा था। मान लीजिए इस दोनों के बीच में जो हेज रेशियो बनता है 0.80, तो अब क्या करते हैं, सब कुछ सेम होता, ठीक है, सब कुछ सेम है, मल्टीप्लाई बाय 0.80, इतना हमारा नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट आ जाता है। शायद वो वाले कॉन्सेप्ट यहाँ पे अप्लाई करके इसने आंसर को दिया हुआ है।
अदरवाइज वो कभी भी इंडेक्स के केस में नहीं होता है भाई। बीएसई 300 ब्रॉड मार्केट के इंडेक्स हो गए और यहाँ पे बीटा दे रहे हो, ये हमेशा यूज होता है हेज रेशियो का और दो स्टॉक के बीच के क्रॉस हेजिंग के केस में होता है। लेकिन होता क्या है, जिनके पास कॉन्सेप्ट कम होता है, लॉजिक कम होता है, वो क्या करते हैं, कहीं भी किसी के साथ भी हेज कर देते हैं, ठीक है। तो मैं अब क्या बोलूँ इसमें, कोई बात नहीं। आप देखो एग्जाम में जब आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे, जैसे आपको ये पता चलेगा कि अरे भाई ये तो है ही नहीं ये कॉन्सेप्ट। और एक चीज देखो ना, प्राइस भी दे रखा है, वहां प्राइस का कोई लिंकेज नहीं होता है, ठीक है। तो आप क्या करना, क्वांटिटी टू क्वांटिटी मैच करा देना। मुझे लगता है ये ऐसे क्वेश्चन तो आज तक इस तरीके से आंसर नहीं था मेरे पास, याद है। अभी मैं जा सकता हूँ एमसीक्यू में, आपके जो पूरे कंपाइल करके एमसीक्यू बुक दिया है, एग्जैक्टली ऐसे क्वेश्चन अवेलेबल है, लेकिन वहां पे जो कॉन्ट्रैक्ट साइज जाता है आपका ये 1.61 के आसपास जाता है। मैं अभी चेक भी करा सकता हूँ, छोड़ो, ठीक है, कोई नहीं। अभी तो जो तरीके का सिचुएशन है, अब एग्जाम में तो आपको टिक करके देना है ना, तो एग्जाम में कैसे टिक करके देना है ये देखना। अ, अब आपको इसमें ये समझ के चलो कि अरे इंडेक्स फिंडेक्स भूल जाओ, ये प्राइस प्राइस भूल जाओ, सीधा क्वांटिटी टू क्वांटिटी मैच करा देना। क्वांटिटी टू क्वांटिटी कितना देखो, 25,000 क्वांटिटी था ना। आप देखो बस एक काम कर लो, प्राइस टू प्राइस हटा दो, बस कुछ मत करो, प्राइस टू प्राइस हटा दो। ये जो 25 लाख लिया था ना, 25 लाख ना लेके 25,000 ले लो, प्राइस छोड़ दो इसको, ठीक है। तो यहाँ पे ले लो आप 25,000, ठीक है, 25,000 ले लो और बाकी नीचे का भी प्राइस हटा दो। वैसे ये गलत क्वेश्चन है, ठीक है, लेकिन अब आंसर तो मैच करा के आने पड़ेंगे। तो उस केस में ये देखो क्या, सब कुछ नहीं, दोनों तरफ से प्राइस हटा दो, बस सिंपल रट्टा लगा लो, लॉजिक जानने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि जहां पे लॉजिक होता है वहां लॉजिक जानने की कोशिश करोगे ना। तो 25,000 multiply by 0.8 multiply by 125% divided by 100, ये रहा 250। इसकी जो आंसर आना चाहिए आपको ये वाले आपका बी जो है वो होगा। याद रखना ये एक्सेप्शनल क्वेश्चन थोड़ा सा, ये क्वेश्चन गलत है, ठीक है, 100% गलती मतलब इसमें कोई डाउट ही नहीं है। वो इंडेक्स फ्यूचर के लिए अप्लाई नहीं होता है भाई, ब्रॉडर मार्केट की बीएसई सेंसेक्स बीएसई 300 के लिए अप्लाई नहीं हो सकता, वहां पे प्राइस से कोई लिंक इसलिए नहीं होता है क्योंकि उस केस में एक स्टॉक का दूसरे स्टॉक के बीच में वहां बीटा नहीं अप्लाई होता है, याद रखना किसी भी हाल में बीटा नहीं होता है, ठीक है। बीटा के साथ कभी भी वो क्वांटिटी मैचिंग नहीं होता है, वो हेज रेशियो के साथ होता है जो दो स्टॉक के बीच के रिलेशनशिप को बनाते हैं, जैसे कोरिलेशन निकाला गया था, वहां की जो हेज रेशियो होते हैं कुछ और होता है, ठीक है। तो चलो कोई नहीं, अभी तो वैसे तो मैं बता दूं ये चीज आपको बस आंसर मिलाने के लिए करके आ जाओ, बस ध्यान क्या रखना है, ऊपर भी शेयर का भी प्राइस हटा दो, नीचे इंडेक्स का भी प्राइस हटा दो और क्वेश्चन को क्या करो, सॉल्व कर दो, बस दैट्स इट. आइए, buying and selling a call option and put option with same strike price और same expiry date, strangle, box spread, strip, butterfly. Butterfly में तीन स्ट्राइक प्राइस यूज होते हैं, ठीक है। इसमें सेम स्ट्राइक प्राइस का और सेम एक्सपायरी डेट का जो बाइंग और सेलिंग जो होते हैं ना, कॉल पुट दोनों बाई करना या कॉल पुट दोनों सेल करना है, स्ट्रैडल, इसकी जो आंसर आएगा आपका स्ट्रैडल आएगा। उसके बाद देखिए, when the trade opens on 31 March 2023 the stock price of Rolex Limited 250। याद रखना आपको जब ट्रेड ओपन था आपका इस डेट पे, तो इसकी प्राइस जो थी कितने की बताइए, रोलेक्स की जो शेयर प्राइस थी 250 की, इट राइजेस टू 260, यानी कि इसकी प्राइस जो है 260 तक चला गया। The March 2023, March 2023 call option on Rolex limited started at 25, यानी कि इस डेट पे आपकी जो कॉल की प्रीमियम थी वो 25 पे था, इट मूव टू 29, जब ये पहुंचा प्राइस यहाँ पे तो कॉल की प्रीमियम पहुंच गया 29 पे। The delta of the call option, delta कैसे होता है, दोनों के जो आपने, अम, जो रिस्कलेस हेज पोर्टफोलियो पढ़ा था वहाँ पे आपने डेल्टा निकालना सीखा, change in pay off divide by change in market price. तो चेंज इन पे ऑफ यानी कि चेंज इन जो ऑप्शन की प्रीमियम है कितने रुपए की, 4 रुपए की, चेंज इन मार्केट प्राइस कितना है आपका 10 रुपीज़ का, तो जो डेल्टा बनेगा आपका, डेल्टा वो बनेगा आपका 4 डिवाइडेड बाई 10 यानी कि 0.40 का डेल्टा आएगा, यानी कि इसकी क्वेश्चन आंसर जो बनेगा ये आपका बनेगा बी। ओके जी, अब आगे कह रही कि the slope of the security market line, security market line क्या है बताइए, graphical representation of CAPM, hope इतना याद आ रहा होगा आपको। तो एक्सपेक्टेड रिटर्न जो होते हैं risk free plus beta multiply by R M minus R F. हाँ जी, तो अब मुझे बताइए इसमें बीटा कितना, आ, आ, बीटा इसमें ये होता है वेरिएबल, इसमें ये भी है वेरिएबल, तो हम सिंपली कह सकते हैं ये आपका क्या है बताइए, R M minus R F आपका स्लोप बनता है, क्योंकि Y equal to M X plus C, तो R M minus R F को बोलते हैं risk premium, market risk premium होना चाहिए था। ये क्वेश्चन नंबर ए बनेगा। इसमें आपका ये थियोरेटिकल टॉपिक का है आपका डिजिटल फाइनेंस का, इसमें कहते हैं कि which of the following are benefits are the benefit of UPI to the merchants. तो ये आपका यूपीआई का बेनिफिट इसमें अलग से एक पॉइंट ही आपका है, अगर आप देखोगे तो इसमें से आपका, अ, round the clock availability, single click authentication, safer in app payment. इसकी जो यूनिफाइड यूपीआई का जो आपको एक बेनिफिट है ना आपका ये इन ऐप, अ, पेमेंट होगा, तो ये आपका जो आंसर बनेंगे डी। पोर्टर्स स्ट्रक्चरल एनालिसिस आपका सिक्योरिटी एनालिसिस में आपका ये भी अगेन थियरी से रिलेटेड है। कहते हैं which of the following is not considered as the entry barrier. Entry barrier इसमें क्या नहीं है, यानी कि प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन एंट्री बैरियर है। तो चलो ये तो पढ़ोगे तो आपका पकड़ में आ जाएगा, नहीं पढ़े तो इसके डिस्कशन करने का कोई फायदा नहीं है आपका, ठीक है। इसमें वैसे जो मुझे low cost, low value addition capital requirement, इसमें लो वैल्यू एडिशन जो है आपका इसका एंट्री बैरियर है। इसमें which of the following digital assets नहीं है, ये तो डिजिटल एसेट्स है ही आपका, वेबसाइट भी डिजिटल एसेट्स है, पेंटिंग भी डिजिटल, फिनटेक आपका वो नहीं है, क्या कहते हैं, डिजिटल एसेट्स नहीं है। फिनटेक क्या होता है, एक टेक्नोलॉजी है, ये फिनटेक एक टेक्नोलॉजी है। टेक्नोलॉजी क्या आप कैसे, टेक्नोलॉजी तो पूरे मार्केट में अवेलेबल, तो वो क्या आपकी एसेट्स बनेगी, वो तो एक टेक्नोलॉजी है ना। हाँ जी, तो ये कोई आपका डिजिटल एसेट्स नहीं है। इसमें कह रहे कि 90 डेज का इंटरेस्ट रेट चल रहा है इतना का, यूएसए का, यूके, इन द यूके का इतना चल रहा है, द करंट स्पॉट रेट चल रहा है आपका 1.60, मल्टीप्लाई बाय फॉरवर्ड रेट निकालना है तो बेस करेंसी आपका पाउंड करेंसी है, तो पाउंड का रेट नीचे रखेंगे, पाउंड का रेट नीचे रखेंगे 1.0134, फाइव है ना, one point zero one three five, one point zero one eight five, ठीक है। अब इसमें बोला गया था आपका 90 डेज का ही रेट है और 90 डेज का निकालना है, तो होप ये 90 डेज का अगर रेट होगा तो सीधा आ जाएगा, नहीं आएगा तो थ्री डिवाइड बाई ट्वेल्व से आप मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है। तो ये आपका one point zero one eight five divided by one point zero one three five multiply by one point six, ये बनता है आपका one point six zero seven eight बन रहा है, one point six zero seven eight मेरे हिसाब से ये होगा। वैसे एक बार मैं ट्राई कर लूँ अगर थ्री बाई ट्वेल्व करके तो क्या कुछ बात बन रही है क्या? वैसे तो बनना नहीं चाहिए, फिर भी मैं एक बार कंफर्म कर लेना चाह रहा हूँ। मैच हो गई तो क्यों करना है, खत्म हो गई बात, मैच हो गई तो ठीक है, क्योंकि क्लियरली लिखा भी है और मैच भी हो रही है तो ठीक है। अब आगे कह रही कि the traded in the stock market standard deviation share market and respectively standard deviation of share and market, यानी कि sigma of share is six percent, sigma of market is four percent. If the correlation coefficient for the share with market, correlation दे रहे हैं आपको 0.80 का, बीटा कितना होगा, तो बीटा आपको पता है सिक्योरिटी यानी कि आपका दोनों का six multiply by point eight zero divided by four, तो six multiply by point eight divided by four ये आपका वन पॉइंट टू जीरो बनता है, ये आपका आंसर बनेगी। Which the real rate of return, real rate of ten percent for the percent, यानी कि आपका जो रियल रेट है वो चल रहा है टेन परसेंट का, when the inflation जो है आपका इन्फ्लेशन है सेवन परसेंट का, तो नॉर्मल रेट क्या होगा, नॉमिनल रेट बोलना चाहिए था, नॉर्मल रेट बोल रहा है, तो one plus real rate, one plus real rate is point one zero multiply by one plus inflation is equal to nominal rate, तो ये बन जाएगा हमारा one point one multiply by one point zero seven, ये बन रहा है आपका सेवनटीन पॉइंट सेवन परसेंट ये आपका बन जाएगा, क्योंकि वन पॉइंट वन सेवन सेवन बन रहा है। तो इसी के साथ हमारा जो है वो एमसीक्यू खत्म हो जाता है। इसके बाद आ जाता है डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन, फटाफट इसको भी देख कर नजर डालते हैं। अब क्वेश्चन तो ये ऑलरेडी हमारा एडवांस कैपिटल बजटिंग के अंदर आपका जो भी क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का डी है एडवांस कैपिटल बजटिंग में, वो आपका ट्वेल्व क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का डी ऑलरेडी हमने इसमें डिस्कशन करा हुआ है, तो मैं कुछ भी नहीं बोलूँगा। हाँ, बाकी सजेस्टेड मैंने इसका प्रिपेयर कर दिया आपको। ये रहा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का टू का ए। आ, मुझे इसमें कुछ अगर यूनिक पॉइंट लगता है, कुछ भी यूनिक पॉइंट है ही नहीं, इसको मैंने एज इट इज़ क्लास में सॉल्व करा हुआ है, ठीक है। इसमें क्या है मैं बता दूं आपको, इंस्टॉलेशन कॉस्ट है और कंसल्टेशन फी है, और इतने का परचेज किया हुआ है, तो आपको जो डेप्रेशन चार्ज करना है वो डेप्रेशन ये कॉस्ट प्लस ये कॉस्ट प्लस इस कॉस्ट पे जाओगे, तीनों को ऐड करके डेप्रेशन चार्ज करोगे। अभी आप ये वर्किंग कैपिटल जो है इनिशियल लेवल पे आप इसको माइनस करोगे, यानी कि स्टार्टिंग में आपकी जो माइनस होंगे, आउटफ्लो जो होंगे thirty six lakh forty thousand plus fourteen thousand plus seven thousand, ये आपका माइनस आउटफ्लो हो जाएगा।
Thirty six lakh sixty one thousand का ये आपका आउटफ्लो होगा। और ये जो है ये भी आपका आज के रेट पे 23,800 का ये भी माइनस आउटफ्लो हो जाएगा। एडिशनल वर्किंग कैपिटल जो कि रिलीज होगा आफ्टर 8 ईयर। तो इसका मतलब क्योंकि लाइफ इसका जो है ना, इस प्रोजेक्ट का लाइफ कितने तक है, 8 ईयर तक का है, तो लास्ट में जाके वर्किंग कैपिटल रिलीज हो जाएगा। अब आगे देखिए W D V method of existing machine, क्योंकि ये रिप्लेसमेंट है, याद रखना ये रिप्लेसमेंट में क्या करते हैं हम लोग, इंक्रीज इन कैश फ्लो की बात करते हैं। तो इंक्रीज इन कैश फ्लो अगर देखोगे तो अब देखना हर चीज इंक्रीमेंटल, आउटफ्लो भी इंक्रीमेंटल देखा जाता है। तो ये जो आपका एग्जिस्टिंग मशीन इतने का था, it's cash salvage value 17,500, यानी कि आप 17,500 में ओल्ड मशीन को सेल करोगे, ध्यान से रखना। और फिर इसमें कह रहे हैं कि डिसमेंटलिंग आपका 6,300 का आएगा, तो 6,300 तो इसमें से निकल ही जाएगा। तो 6,300 अगर निकल जाता है तो 11,200 का आपका क्या आएगा इसमें से सेल वैल्यू, जिसमें से आपकी जो एग्जिस्टिंग मशीन की डब्ल्यू डी वी जो था 106,400 का अगर था आपका, तो माइनस 106,400 ये कैपिटल गेन आपका बनता है 95,200 का कैपिटल लॉस बनेगा आपका। इस लॉस पे आपका टैक्स सेविंग लोगे, टैक्स सेविंग अगर लोगे, ये देखो ये रहा 95,200 का लॉस, इस पे इतने का टैक्स सेविंग आएगा। नेट बेचने का वैल्यू यह था, यानी कि हम लोग कह सकते हैं नेट इनफ्लो जो बनेगा हमारा 44,520 का। और आप मुझे बताइए खरीद कितने में रहे थे, इतने में, इसमें से आपका वर्किंग कैपिटल सारा मिला के इतना आउटफ्लो हुए, इसमें से ओल्ड मशीन से आ गए, तो ये इनिशियल आउटफ्लो जो हमारा बनता है 36,4280 का। इसमें जो एक चीज दिक्कत क्या है इस क्वेश्चन के अंदर, क्वेश्चन के अंदर दिक्कत ये है कि आपका जो डिप्रेशन आ रहे हैं ना, पूरे के पूरे डिप्रेशन आ रहे हैं, क्योंकि डिप्रेशन भी जो हम लोग माइनस करते हैं ना, वो हम लोग इंक्रीमेंटल माइनस करते हैं। तो इसमें एक चीज़ क्या दिक्कत है मैं बता दूं आपको, क्योंकि देखो वैसे जब रिप्लेसमेंट डिसीजन आते हैं तो न्यू मशीन की डिप्रेशन माइनस ओल्ड मशीन की डिप्रेशन जितना आता है वही काम करते। तो हुआ क्या कि इतने का आपने मशीन खरीदा और इतने का मशीन था, तो इन दोनों का जो नेट वैल्यू होता उसका इंक्रीमेंटल डिप्रिसिएशन लेना होता। लेकिन इस क्वेश्चन में थोड़ा सा जो यूनिक पॉइंट क्या है कि इसने जो आपको दिया है ना, ये कह रहे कि from the new machine would amount to 4,41,000, ये नए मशीन से जो है ना आपका प्रॉफिट बिफोर टैक्स है, बिफोर टैक्स आफ्टर डिप्रेशन की ईबीटी जो दे रहा है ना आपका न्यू मशीन का दे रहा है, ये इंक्रीमेंटल नहीं होने की वजह से इसमें कंप्लीटली जो आपका इस 36,61,000 की जो डेप्रिसिएशन बनती है, 31,61,000 की जो डेप्रिसिएशन बनती है 457, ये पूरा का पूरा 457, 456, 225, 456, ये कैसे हो गया, 3661,000 डिवाइडेड बाय 8, ये बन रहा है 57,625, 457, सिक्स ट्वेंटी फाइव, यानी कि ये मेरे हिसाब से सेवन होना चाहिए। अगर सेवन होगा तो plus two lakh eighty six thousand six fifty four four two seventy five, ठीक है। ये मिस्टेक था थोड़ा सा, यहाँ पे आप लोग करेक्शन कर लीजिएगा। लास्ट में ये जो है ना ये सेवन होगा। तो इस तरीके से एनुअल कैश इनफ्लो आ जाएगा और यहाँ से आपका जो है एनपीवी आ जाएंगे, एनपीवी आपका निगेटिव आएगा। एक चीज़ बता दूं कि इसमें, ठीक है, चलो वापस आते हैं। तो ये क्वेश्चन आपका हो गया, ये पहले भी क्वेश्चन सॉल्व किया हुआ था, फिर भी हमने टाइम लगा दिया, ज़्यादा ही लगा दिया, लगाने की जरूरत नहीं था। याद रखना एडवाइस दिया गया है तो एडवाइस भी आपको लिख के देना है, नहीं तो इसका भी मार्क्स कट हो जाएगा, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। Annual cash saving and present value of cash inflow, ठीक है, वो तो आपको समझ में आ गए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा बी वन टू का बी। अब इसमें जो है ये आपका लीजिंग का क्वेश्चन नंबर वन का ई है, ये तो क्लास में सॉल्व किया हुआ ही क्वेश्चन है, क्लास में सॉल्व ही कर लेते हैं। इसे बस वैल्यू को चेंज किया गया, जिसमें आपका मर्सिडीज खरीद रहे फोर्टी लाख वाले, मेरे को तो लग रहा है कि एग्जैक्टली वैल्यू भी मुझे याद आ रहा है फोर्टी लाख का मर्सिडीज कार था, वही वाले क्वेश्चन है शायद, इसमें अमाउंट वगैरह हो सकता है आगे पीछे हो, कुछ भी उसमें यूनिकनेस नहीं। बस हाँ एक चीज़ याद रखना कि कोई मेथड स्पेसिफाइड नहीं, तो आप चाहो तो शॉर्टकट यूज कर सकते हो, क्योंकि बोरोविंग रेट दिया गया इतना और थर्टी फाइव परसेंट का टैक्स रेट है, तो borrowing rate net of tax जब करते हैं तो हमारा अगर आ, यही अगर डिस्काउंटेड यूज हो जो कि नाइन परसेंट आएगा शायद, I think thirteen point eight four six two minus thirty five percent, तो ये आपका नाइन परसेंट आता है। अगर ये डिस्काउंटेड हम लोग यूज करें तो शॉर्टकट यूज कर सकते हैं, इस इसमें हम लोग क्या ले सकते हैं बताइए, loan amount minus PV of tax saving on depreciation, और लास्ट में जो आपका कुछ सैल्वेज वगैरह होगा माइनस पीवी ऑफ सैल्वेज अगर ले लेते हो तो इससे आपका क्या बन जाएगा बताइए, ये आपका पीवी ऑफ आउटफ्लो अंडर किस में आ जाता है, ये आपका ये आ जाता है आपका बैंक फाइनेंसिंग के अंदर। तो ये शॉर्टकट आप यूज कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, आंसर आपका एग्जैक्टली सेम आएगा। अच्छा इस क्वेश्चन में पूछा था शायद आपका justify the net advantage of leasing, यानी कि नेट एडवांटेज ऑफ लीजिंग कितना होगा, तो लीजिंग का कितना एडवांटेज होगा, लीजिंग की जितना आपका आउटफ्लो बनेगा, लीजिंग की आउटफ्लो ये बन रही है और वैसे आपका बैंक फाइनेंसिंग का आउटफ्लो आपका ये बन रही है, तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस जो होगा आपका उसका नेट एडवांटेज आपका बन जाएगा, ठीक है। तो इसमें भी कुछ नहीं था, अगेन इस क्वेश्चन के अंदर आ, कुछ नहीं है, ये आपका मिनी मैक्स, क्योंकि क्वेश्चन सॉल्व करा हुआ है क्लास में, क्वेश्चन नंबर एट का भी जो क्लास में सॉल्व किया उसमें क्या आप यहाँ पे टाइम स्पेंड करें, है ना, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं मिनी मैक्स रिग्रेट रूल जो है, मिनी मैक्स रिग्रेट रूल में क्या करते हैं बताइए, हम लोग मैक्सिमम रिग्रेट निकालते हैं हर केस में, जिसमें से मिनिमम वैल्यू को सिलेक्ट करते हैं। मिनिमम रिग्रेट, रिग्रेट क्या है, अफसोस, कि अगर मैं इस प्रोजेक्ट को सिलेक्शन करता तो कितना अफसोस होता, इसको सिलेक्शन करता तो कितना अफसोस होता, ठीक है। और एक्सपेक्टेड वैल्यू निकालना है तो एक्सपेक्टेड वैल्यू तो कुछ करना ही नहीं, ये मल्टीप्लाई प्रोबेबिलिटी से निकल के आ जाएगा।
ठीक है, प्रोजेक्ट किसको सिलेक्शन करोगे, जिसका एक्सपेक्टेड वैल्यू ज़्यादा होगा, और मिनी मैक्स रिग्रेट रूल में सबके लिए आप ये वैल्यू निकालोगे। इसमें देखो जैसे आपको मैक्सिमम रिग्रेट निकालना है सबके लिए, फिर प्रोजेक्ट एक्स का मैक्सिमम रिग्रेट कितना है वो देखेंगे, मैक प्रोजेक्ट वाई का मैक्सिमम रिग्रेट कितना है बताइए 25, प्रोजेक्ट जेड का मैक्सिमम रिग्रेट कितना है बताइए, तो मैक्सिमम रिग्रेट सब निकालोगे और उसमें से जो मिनिमम बनेगा ना, ये मिनिमम बन रहा है जेड का, तो हम लोग कह सकते हैं जेड को क्या करना चाहिए, सिलेक्शन करना चाहिए। ओके, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर शेयर वैल्यूएशन का, क्वेश्चन नंबर 21 का। ये अगेन ये भी सॉल्व करा हुआ है, कुछ भी करने की जरूरत नहीं, 3 स्टेज में दे रहा है। 4 साल तक का ग्रोथ आपको 18% है, उसके बाद आपका ग्रोथ 12% है और फिर आपका 6% फॉर एवर के लिए ग्रोथ हो जाता है, यानी कि तीन तरह का तीन थ्री डिफरेंट ग्रोथ रेट वाले क्वेश्चन है आपका, ये रहा ना, तीन तरह का ग्रोथ दे रखा है। तो हम लोग क्या करते हैं, जब डिफरेंट ग्रोथ में है तो जहां से ग्रोथ स्टेबल हो जाता है, ग्रोथ स्टेबल हो रहा है आपका देयर आफ्टर, यानी कि नेक्स्ट 4 ईयर और first 4 year, continue for 4 year, next 4 year 8 साल हो गया, तो डी नाइन तक पहुंचना आप। <coughs> डी नाइन से कहाँ पहुंचोगे, पी एट पे। पी एट पे कैसे निकालेंगे, आर आर माइनस जी करके पी एट पे जाओगे और 8 साल तक का जितना भी आपका डिविडेंड होगा उसको इंडिविजुअली 15% पे डिस्काउंट करके लेके आ जाओगे। तो ये देखो डी नाइन तक गए हम लोग और डी नाइन से हम लोगों ने क्या निकाल दिया, पी एट, ये हमारा पी एट निकल के आ गया। अब एक एक करके प्रेजेंट वैल्यू निकालने आता है, टाइम वैल्यू, उससे आपका प्राइस आ जाएगा 40.33 रुपीज़ का आपका प्राइस आ जाएंगे। 3 स्टेप प्रोसीजर क्यों बोलता है इसको, क्योंकि 3 तरह का डिविडेंड है आपका, तो 1 2 3 4 एक तरह का जाएगा, 1 2 3 4 एक तरह का जाएगा, और इसके बाद तो क्या हो रहा है इसमें सबसे पहले जो आपका डी नाइन है ना वो आपका पी एट पे आ रहा है, तो एक स्टेज हो गया, और ये जो आपका 4 साल का डिविडेंड इसके लिए एक स्टेज बोल दिया और इसके लिए एक स्टेज, इसलिए 3 स्टेज बोलते हैं। नॉर्मल प्रेजेंट वैल्यू निकालना बनता है और कुछ है नहीं। अब ये क्वेश्चन है आपका बॉन्ड वैल्यूएशन का। हाँ जी, यही क्वेश्चन आपका एमटीपी नवंबर 2023 सीए वालों ने डाला था, याद रखना सीए वालों ने अपने एमटीपी में डाला था नवंबर 13 में। उन्होंने तो एग्जाम में नहीं पूछा, लेकिन दिसंबर 2023 के एग्जाम में आपको पूछ दिया। इसलिए मैंने बोला था अभी कि जो अभी रिसेंट में जो दो एमटीपी सीए वाले का हुआ है वो तो पढ़ ही लेना है एक बार, और आपके एग्जाम बार जो एग्जाम हुआ है वो भी देख लेना, मे भी हो सकता है एक क्वेश्चन आपको यहाँ से दिख जाए जो इस तरीके का ट्रेंड है। अब ये नहीं आया तो ये मत बोलना कि नहीं आया, अरे पढ़ लो ना, क्या जाता है, घर से जाता है कुछ क्या। वैसे भी जो भी पढ़ोगे तो कोई नया क्वेश्चन तो है ही नहीं, सारा का सारा क्वेश्चन तो ऑलरेडी पढ़ा हुआ है आपका। ओके, आ, इसमें क्या था बताइए मैं आपको, परसेंटेज डाउनसाइड रिस्क। हाँ अगेन बता दूं, बार बार देखो, दो बार से जो एग्जाम में आए हैं दोनों बार इंस्टीट्यूट ने उसी कन्वर्जन प्रीमियम वाले टॉपिक को टच किया जो कि आपके स्टडी मैट में भी नहीं है। ये परसेंटेज डाउनसाइड रिस्क वाले कॉन्सेप्ट भी नहीं लिखा, ये आउट ऑफ सिलेबस है, और दोनों अटेम्प्ट में उसी टॉपिक को टच करा है उन्होंने, क्योंकि इससे पहले भी 12 के सीरीज में ही डाला था, अभी भी 12 के सीरीज में। तो मुझे बताइए डाउनसाइड रिस्क क्या है, कितना परसेंट गिरेगा, और वो कह रहे कि in respect to state value bond, state value bond क्या है हमारे लिए, ये है हमारा फ्लोर वैल्यू।
तो आपको याद आ रहा होगा कि जो परसेंटेज डाउनसाइड रिस्क होता है, बॉन्ड का प्राइस कहाँ तक गिर सकता है, ये चीज़ों को बताता है। तो बॉन्ड की प्राइस हमारा कितना है बताइए, थाउजेंड सिक्सटी है। तो जो शेयर का प्राइस थाउजेंड सिक्सटी पे अभी मार्केट जो गिर सकता है वो वो गिर सकता है twelve point seven six six percent से ये डाउन जा सकता है, यही है डाउन साइड रिस्क। लेकिन डाउन साइड रिस्क निकालने के लिए बेस हम लोग मार्केट प्राइस यूज करते हैं। लेकिन आपको बताया था वहां पे भी क्लास में कि सीए इंस्टीट्यूट का कुछ गड़बड़ हो गई थी जब पहले बार 2008 में क्वेश्चन आए थे, तो इंस्टीट्यूट ने कुछ मिस्टेक किया था। मिस्टेक उनका ये था कि उन्होंने जो डाउनसाइड रिस्क निकालने के लिए जो परसेंटेज निकाला था ना, उन्होंने नीचे वाले वैल्यू यूज कर लिया था, यानी कि फ्लोर वैल्यू को। तो इसीलिए इंस्टीट्यूट ने यहाँ पे क्लियरली बोल दिया है कि हमने जो ये परसेंटेज निकाला है ना, उसको ये बेस नहीं है, फ्लोर वैल्यू हमारा बेस है, यानी कि जहाँ पे गिरने के बाद जो वैल्यू आ रहा होगा वो हमारा बेस है। यानी कि जो आपका point one two seven six six जो आया है ना, वो आया है one zero six zero minus floor value divided by floor value से निकाला गया है, ये बताने की कोशिश कर रहा है। क्या इससे आपका फ्लोर वैल्यू निकल के आ जाएगा? मेरे हिसाब से निकल के आ जाएगा point one two seven six six floor value is equal to one zero six zero minus floor value. तो ये अगर इधर आ जाएगा तो ऐड हो जाएगा फ्लोर वैल्यू प्लस इतना हो जाएगा। तो इस तरीके से अगर हम लोग देखें तो हमारा जो फ्लोर वैल्यू बनेगा वो बन जाएगा आपका one zero six zero plus point one two seven six six, no one point six, one zero six zero divided by one point one two seven six six, ये आपका नाइन फोर्टी, नाइन फोर्टी का आपका फ्लोर वैल्यू आ रहा है। ठीक है, तो फ्लोर वैल्यू आ गया। अब क्वेश्चन में क्या क्या पूछा था बताइए, स्टेट वैल्यू बॉन्ड वही है फ्लोर वैल्यू, यानी कि आपका ये आ गया नाइन फोर्टी का। ठीक है, और ऊपर क्या पूछा था, current market price per share कितना होगा, current market price, conversion premium, conversion parity price. Parity पे क्या होता है, बॉन्ड और शेयर दोनों इक्वल हो जाते हैं। तो बॉन्ड का प्राइस अगर आपका चल रहा है वन जीरो सिक्स जीरो का, तो जितना नंबर ऑफ शेयर होगा, नंबर ऑफ शेयर कितना है इसमें, पैरिटी प्राइस दे रखा है कुछ, number of share, conversion premium है, percentage down side risk, parity price, तो ठीक है वन जीरो सिक्स जीरो जो जाएगा, number of share, conversion, number of share, अच्छा नंबर ऑफ शेयर ही निकालना है, ओके ओके ओके, अच्छा पैरिटी प्राइस दे रखा है, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। तो number of share, number of share multiply by parity price, यानी कि 53, यानी कि अगर शेयर का प्राइस 53 हो तो बॉन्ड खरीदना और शेयर खरीदना दोनों आपके लिए इक्वल होता है। तो हम सिंपली कह सकते हैं कि नंबर ऑफ कन्वर्ट शेयर निकाला जाए तो ये आ जाएगा आपका 1060 डिवाइड बाय 53, ये आपका 20 नंबर ऑफ शेयर आ जाएगा यहाँ पे 20, ये आ गया आपका 950 40, ठीक है। और मार्केट का प्राइस जो है, current market price of share, तो करंट मार्केट का प्राइस कितना होगा, Current market price of share of Sonata, analyse current market price of share. यहाँ से आपका निकल के आएगा कन्वर्जन प्रीमियम से, क्योंकि कन्वर्जन प्रीमियम क्या कहते हैं बताइए कि जो बॉन्ड की प्राइस है 1060 माइनस जितना आपका कन्वर्जन वैल्यू आज का होगा उस कन्वर्जन वैल्यू को जीरो से करा होगा, तो ये आपका वैल्यू जो आ रहा है point one zero four one six six seven. तो यहाँ से आपका कन्वर्जन वैल्यू आ जाएगा। कन्वर्जन वैल्यू में क्या होता है, number of share multiply by price, तो 20 नंबर ऑफ शेयर पता है तो आपको प्राइस निकल के आ जाएगा। ये क्वेश्चन नंबर 4 का ये है, सॉल्यूशन आप लोग देख लीजिएगा, सॉल्यूशन मैंने बना दिया था 20, ये रहा। ये जो हमने अभी रेशियो दे रहे थे ना, वो रेशियो यहाँ से आपका आ जाएगा 48 रुपीज़ का प्राइस आज का आ जाएंगे, और फिर आपका जो स्टेट वैल्यू यानी कि था 940 रुपीज़ का, वो ऑलरेडी हमने यहाँ पे कैलकुलेट करके दे दिया है। आ, एक क्वेश्चन है म्यूचुअल फंड का, म्यूचुअल फंड का क्वेश्चन नंबर 1.3, ठीक है। अब ये होमवर्क सीरीज का था, हमने क्लास में सॉल्व नहीं किया होगा, ठीक है, लेकिन ऐसे क्वेश्चन हमने क्लास में सॉल्व किया हुआ था, तो मुझे नहीं लगता इसमें कोई दिक्कत है। हाँ, इसमें ध्यान रखने वाली बात इसमें ये होगा कि चलो बता देता हूँ कि 10 लाख का, आ, यूनिट इशू किया है, 10 लाख इशू 10 रुपीज़ का, यानी कि 100 लाख का नंबर ऑफ शेयर इशू हुआ है। यानी कि म्यूचुअल फंड के पास जो पैसे रिसीव हुआ है ना, ध्यान से देखना, फंड जो रेज किया है उसने जो फंड रेज किया है वो फंड रेज किया है आपका 100 लाख का फंड रेज किया हुआ है, और मार्केट में जो इन्वेस्टमेंट किया है ना कितने का, 80 लाख, 84, 89, 99, यानी कि आपने 99 लाख इन्वेस्ट कर दिया। तो मुझे बताइए आपने फंड रेज किया है, अगर आपने 10 रुपये 100 लाख तो 90 लाख ही इन्वेस्टमेंट कर रखा है आपने, तो 1 लाख कहाँ गया? तो हम लोग बोलेंगे कि इनके पास कैश जो है 1 लाख हुआ करता, 1 लाख होगा अभी बचा हुआ। अब ये 1 लाख में क्या करता है, कह रही कि ड्यूरिंग the year 8 lakh का डिविडेंड रिसीव करता है, 8 लाख का डिविडेंड रिसीव किया। ध्यान से रखना, निकालना क्या एनएबी, तो एनएबी निकालना है तो हमें क्या करना है, एंड का मार्केट में नेट एसेट्स कितना है वो हमें कैलकुलेट करना है। तो नेट एसेट्स कितना होगा वो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे बताइए, जितना इन्वेस्टमेंट का वैल्यू होगा वो, जितना कैश हमारा बचा होगा वो। तो 8 लाख का रिसीव हुआ और फिर कहते हैं कि इक्विटी शेयर पे इतना डिविडेंड रिसीव हुई है। अब यहाँ जो सबसे बच्चे जो कंफ्यूज करते हैं, जो मिस्टेक करता है, मिस्टेक ये करता है कि इसने इंटरिम डिविडेंड ऑफ 10% भी बोला है और बोनस भी रिसीव हुई है। क्वेश्चन ठीक ठाक है, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। तो ये जो इंटरिम डिविडेंड दिया गया है 10% का, तो कुछ बच्चे ये मान के चलते हैं कि 80 लाख का 10% जो आठ, 8 लाख बनता है ना, वही तो डिविडेंड रिसीव हुई है। नहीं, ये आपका ड्यूरिंग the year ये आपका फाइनल डिविडेंड होगा और ये इंटरिम डिविडेंड अलग है, आपका 10% सिंपली बोला गया है, ठीक है। और ये जो आपका वैसे भी 80 लाख जो है ना, ये आपका फेस वैल्यू नहीं है, वो मार्केट वैल्यू है। और ये जो 10% जो डिविडेंड अप्लाई होता है वो आपका फेस वैल्यू पे। तो वैसे अगर चेक किया जाए तो 100 का फेस वैल्यू है, तो ये तो आपका 10 रुपीज़ का डिविडेंड हुआ और 25,000 तो 2.5 लाख का ही डिविडेंड होना चाहिए था, 8 लाख का डिविडेंड कैसे आ गया?
इसका मतलब ये डिविडेंड कुछ और है, याद रखना। ओके, यानी कि दो तरह का डिविडेंड रिसीव कर रहे हो, तो ये आपका 8 लाख का वो डिविडेंड है, 2.5 लाख का ये डिविडेंड है। और फिर कहते हैं इंटरेस्ट जो है ना जब ड्यू हुआ तब मिल गया, तो आप मुझे बताइए इसका भी इंटरेस्ट ड्यू होगा, इसका भी इंटरेस्ट ड्यू होगा, इसका भी इंटरेस्ट ड्यू होगा। एक काम करते सबका मैं लिखता हूँ, 4 लाख का 5% आपको 20,000 का डिविडेंड यहाँ से इंटरेस्ट मिलेगा, 5 लाख मल्टीप्लाई बाय 10% 50,000 यहाँ भी मिलेगा, फिर 10 लाख मल्टीप्लाई बाय 8% 80,000 यहाँ भी मिलेगा, सब मिला के 1.5 लाख और मिल गया आपका। तो 1 प्लस 8 प्लस 2.5 प्लस 1.5 ये आपका 13 लाख का क्लोजिंग वैल्यू ऑफ कैश होना चाहिए, ठीक है। अब आपको इन सब का मार्केट वैल्यू भी देगा। अब मार्केट वैल्यू कैसे देगा आगे देखिए, बोलता है कि आपको इस डेट पे इक्विटी शेयर 15% से अप्रिसिएट हो गया है और लिस्टेड डिबेंचर 20% से अप्रिसिएट हुआ है। इसका मतलब इसकी जो वैल्यू बनेगा 20% अप्रिसिएट हो जाएगा तो ये आपका ट्वेंटी लाख, ट्वेल्व लाख बन जाएगा। और ये कह रहे 20% से अप्रिसिएट हो जाएगा तो ये 20% अप्रिसिएट हो जाएगा, 80 लाख प्लस 20% तो ये बन जाएगा आपका, अ, 96 लाख का ये वैल्यू बन जाएगा। बाकी इन दोनों के लिए कुछ नहीं बोला गया है तो सेम रख देंगे। पी क्यू आर अब ये कह रही कि डिक्लेयर कर दिया तो ठीक है डिक्लेयर। अच्छा बोनस भी है, ये गड़बड़ हो गई हमारा, 96 नहीं होगा, क्यों? क्योंकि बोनस दिया गया है और वो भी बोनस बाद में दिया गया है क्योंकि 15 को डिविडेंड दे दिया था, डिविडेंड में भी गड़बड़ी हो जाएगा। अच्छा बच गए, बच गए, क्यों बच गए? क्योंकि डिविडेंड पहले दे दिया तो पहले तो डिविडेंड 25,000 पे ही आएगा, और ये जो बोनस दे रहा है ये ट्वेंटी, ट्वेंटी, ट्वेंटी एट दिसंबर को दे रहे हैं और हम अपना एन ए बी 31 दिसंबर को निकाल रहे हैं। इसका मतलब आपकी जो डिविडेंड तो उसी पे आता, तो हमने तो डिविडेंड सही निकाला ये वाले, इसमें जो आपका बोनस दिया है वन इज टू टेन का, मतलब वन बाई टेन का बोनस दिया गया है, तो 25,000 का नंबर ऑफ शेयर था, वन बाई टेन का बोनस अगर आएगा तो 2,500 का बोनस आएगा, तो टोटल नंबर ऑफ शेयर जो हो जाएगा ना 2,500 ऐड कर दोगे तो ये आपका 27,500 का आपका नंबर ऑफ शेयर आ जाएंगे, ठीक है। और प्राइस बढ़ गई है आपका 20% से, नहीं नहीं 15% से, तो इसकी प्राइस जो है ना नया वाले प्राइस जो मिलेगा 320 मल्टीप्लाई बाई सॉरी प्लस 15%, ये आपका 368 का मार्केट में प्राइस है, तो 368 मल्टीप्लाई बाई 27,500 ये आपकी अमाउंट जो बनेगी ना इसकी जगह ये आपका बन जाएगा 10120,000। तो देखो मार्केट में वैल्यू कितना बना 10120,000, ये आपका 9 लाख वही रहेगा और ये बन जाएगा 12 लाख, तो 9 लाख प्लस 12 लाख प्लस 10120,000 टोटल बनता है आपका, जो आपका मार्केट में जो वैल्यू बनेगी ना एंड पे, मार्केट वैल्यू ऑफ यानी कि नेट असेट्स जो बनेगा आपका, नेट असेट्स जो बन रहा है वो बन रहा है वन टू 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 और वन टू थ्री फोर इतना बन रहा है, और थर्टीन लाख का कैश है इसमें प्लस थर्टीन लाख, ये टोटल बन जाता है आपका, प्लस कर दोगे कैश का क्लोजिंग बैलेंस तो आपकी जो टोटल अमाउंट आ रही है one three five two one two three four ये आपका बनता है। और इसमें जो आपका नंबर ऑफ शेयर जो है ये था आपका टेन लाख का था, डिवाइडेड बाय टेन लाख, देखो थर्टीन, अच्छा ओके ओके ओके, ये तीन लाख का आपका वो भी था इसलिए थोड़ा गड़बड़ हो गई है, ये मिस हो गया था हमारे से। Operating expenses paid during the year amounting to three lakh, क्योंकि जब आप एनएबी निकाल रहे हो कह रहे कि हमने इतना एक्सपेंसेस भी किया है, तो आपकी जो ये जो है ना ये थर्टीन लाख नहीं बचेगा, माइनस थ्री हो जाएगा, दस लाख हो जाएगा, तो ये जो अमाउंट है ना ये दस लाख से आपका कम हो जाएगा, तो इस तरीके से थोड़ा सा आपका फेरबदल होंगे। ओके, तो ये आपका टेन लाख, अब ये देखो ये जो हमने अभी निकाला था ना, यही तो निकाला ना हंड्रेड ट्वेंटी टू, ये देखो सब मिला के one triple two four time zero, one triple two four time zero, one triple two four time zero, ये टोटल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी हो गया। कैश आपका दस लाख का हो जाता है, तो इसके बेसिस पे आपका एनएबी जो हो जाए ना थर्टीन पॉइंट टू टू आ गया। अब आगे देखो इसमें बोला है कि NAV if the mutual fund has distributed dividend of point five zero, अब अगर म्यूचुअल फंड पॉइंट फाइव जीरो का डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट किया है तो कितने यूनिट्स पे किया है, नंबर ऑफ यूनिट्स तो दस लाख था, दस लाख पे आपका पॉइंट फाइव जीरो यानी कि पांच लाख का डिविडेंड इश्यू हो जाएंगे। दस लाख का कैश बैलेंस था, पांच लाख का कैश बैलेंस चला गया, तो अब बचा फाइव लाख का कैश। तो अब मुझे बताइए इतने का हमारा मार्केट वैल्यू था, कैश थोड़ा का वैल्यू कम हो गया, तो इससे हमारा एनएबी क्या हो जाएगा आपका डिक्रीज हो जाएगा। एनालाइज द एनुअलाइज्ड रिटर्न, अब दो केस बनता है, दो अलग अलग एनएबी है तो दो रिटर्न निकाल दीजिएगा। जब एनएबी था तो इतना रिटर्न, एनएबी पहुंचा तो अलग रिटर्न, लेकिन याद रखना इस केस में आपको डिविडेंड मिला भी है तो पचास पैसे का डिविडेंड, और जैसे रिटर्न निकालते हो NAV one plus dividend minus NAV zero divided by NAV zero multiply hundred, तो दोनों केस में आपका रिटर्न जो है वो सेम आपका आया हुआ है। होप ये भी आपका हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव के देखो अगेन ये मई 2023 में सीए वालों ने पूछा था और आपके एग्जाम में पूछ दिए, और इस क्वेश्चन के अंदर दिक्कत क्या था ध्यान से रखिएगा। इस क्वेश्चन के अंदर दिक्कत ये था, अच्छा जेंसन अल्फा तो आपको पता होगा क्या चाहते हैं क्या मिलता है, चाहत से जितना ज्यादा मिला वो क्या आपके लिए एक्चुअल अल्फा, अल्फा कह रहा है वन पॉइंट थ्री जीरो है, आपका एक्चुअल रिटर्न इतना है। ये एक्चुअल रिटर्न जो आप कमा रहे हो ना ये आपके चाहत से ज्यादा है। चाहत से ज्यादा क्यों है? क्योंकि चाहना जो होता है, चाहने से जितना ज्यादा मिलता है that is the alpha. Life का अल्फा निकलवाया था ना आपने, क्या चाहा क्या मिला, किसको चाहे किसको कौन मिले, तो वो जो अल्फा निकाले थे, तो यहाँ पे अल्फा पॉजिटिव है, मतलब हमने चाहत से ज्यादा कमाया है। तो मुझे बताइए हमने क्या चाहा, expected return, risk based return, हमने चाहा होगा इससे कम, ten point two minus one point three two, ध्यान से देखिए एट पॉइंट जीरो एट परसेंट आपने चाहा होगा और इतना आपको मिला हुआ है। इसमें कितना चाहा होगा, ये आपका मिला है, मिलने से जो मिल रहा है ना आपको इतना ज़्यादा मिल रहा है, मतलब चाहा होगा हमने ten point nine two minus one point eight, ये आपका नाइन पॉइंट वन टू परसेंट का आपका चाहत है।
इस क्वेश्चन की सबसे बड़ी मुसीबत क्या है मैं बता दूं आपको। इस क्वेश्चन की सबसे बड़ी मुसीबत जो है ना, ये जो आपका ट्रेनर रेशियो दिया है, आपको पता होगा ट्रेनर रेशियो क्या होता है। रिटर्न जितना आपका म्यूचुअल फंड का मिलता है वो minus risk free divided by आपका बीटा, ट्रेनर बीटा पे जाता है, बीटा म्यूचुअल फंड, है ना। अब मुझे बताना, आपकी जब रिटर्न ये आपका परसेंटेज में है और बीटा आपका हमेशा टाइम्स में होता है, याद रखना बीटा यूनिटलेस होती है। और जब रिटर्न अगर ये परसेंटेज में होता तो देखना ध्यान से सुनिएगा, R M minus R F अगर ये जो वैल्यू आएगा, ये वैल्यू इतना छोटा, ये परसेंटेज में है या परसेंटेज का डेसिमल में है, ये थोड़ा ध्यान रखना है आपको। यही चीज सबसे बड़ी मुसीबत थी इस क्वेश्चन का। और दूसरा मुसीबत ये है कि ये जो रिस्क प्रीमियम जो दिया गया है ना 5% प्रीमियम जो होते हैं रिस्क फ्री से जितना ज्यादा कमाते हैं, ये रिस्क प्रीमियम किसका? वैसे तो ये भी क्वेश्चन सॉल्व किया हुआ था क्वेश्चन नंबर 8 का सी, तो हम इतना डिस्कशन क्यों कर रहे हैं। चलो ठीक है, वापस आइए। आ, क्या कह रहे हैं, ये जो है ना इसी में फंस जाते हैं कि ये ना परसेंटेज वैल्यू है, या तो आप अगर इसको 8.6% ले लो, इसको 9.3% ले लो, तब आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। या आप एक काम कर लो, इसको डेसिमल में ले लो। दो तरीका है आपके पास, अगर ये लेते हो तो ये लीजिए, या आप एक, आपके पास एक और चॉइस है कि हम एक काम करते हैं, मैं दूसरा कलर में लिख देता हूँ, ये देखो, इसको 0.0132 ले लो, 0.086 ले लो और 0.102 ले लो, और फिर इस केस में 0.0808 आ जाएगा। और इसको भी रिस्क प्रीमियम को आपको 0.05, सारा चीज डेसिमल में कैलकुलेशन करो या सारे परसेंटेज में लेके कैलकुलेशन करो, ये चीजों को आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। कैलकुलेशन बहुत आसान से हो जाएगा, कुछ नहीं इस क्वेश्चन के अंदर। बोलोगे कैसे, ये देखो, जब ट्रेनर ये आपको एक्सपेक्टेड रिटर्न आ चुका है, अब एक्सपेक्टेड रिटर्न देखो कैसे आता है, बीटा को भी यूज करके। तो सोचो एक्सपेक्टेड रिटर्न आ गया, अब इसमें इक्वेशन बनेगा, कैसे इक्वेशन बनेगा देखो, R M minus R F, return of mutual fund हमें मालूम है ये, है ना। तो ये देखो 10.2 मुझे मालूम है, रिस्क फ्री मुझे नहीं मालूम है, डिवाइडेड बाय बीटा मुझे नहीं मालूम है म्यूचुअल फंड का, लेकिन ये मालूम है कितना होगा बताइए, ये जो ट्रेनर रेशियो कितना जा रहा है 8.6%। अगर इस तरीके से लिखोगे तो यहाँ पे 8.6 लिखना पड़ेगा फिर आपको, और अगर ऐसे नहीं लिखते तो ये डेसिमल लिखते तो ये भी डेसिमल में लिखते। आप मुझे बताइए इसके बेसिस पे क्या आ जाएगा, इसमें इक्वेशन एक बन जाएंगी रिटर्न म्यूचुअल फंड का, आ, नहीं बीटा म्यूचुअल फंड का, आपकी इक्वेशन जो बनी बीटा ऑफ म्यूचुअल फंड यानी कि स्मार्ट म्यूचुअल फंड का, एक काम करता हूँ स्मार्ट लिख देता हूँ, ये आपका एक इक्वेशन बनेंगे जिसमें रिस्क फ्री और बीटा रहेगा, और अगला इक्वेशन फिर से बनेगा, कैसे बनेगा आप देखो, अब जो हमारे पास ये जो एक्सपेक्टेड रिटर्न आई है वो कैसे निकलता है? एक्सपेक्टेड रिटर्न जो हमारा 8.08 है वो आता है रिस्क फ्री और plus beta of smart multiply by R M minus R F, okay already दिया हुआ है। हाँ जी, अच्छा ये वाले बात, ये जो रिस्क प्रीमियम है ये कुछ नहीं लिखा है, तो मार्केट की प्रीमियम है या सिक्योरिटी की प्रीमियम है? एक चीज थोड़ा ध्यान से सुनना। वैसे जो सीए इंस्टीट्यूट ने जो सॉल्यूशन दिया उसमें दो अल्टरनेटिव से सॉल्यूशन दिया, ठीक है, आ, कि इसमें ये जो रिस्क प्रीमियम जो है एक बार अज्यूम किया कि ये सिक्योरिटी की रिस्क प्रीमियम है, एक बार अज्यूम किया कि मार्केट की प्रीमियम है। अगर ये मार्केट की प्रीमियम है तो R M minus R F होगा, और अगर ये सिक्योरिटी की रिस्क प्रीमियम है तो return of security minus return risk free इतना आएगा। एक चीज बताइए, जब दोनों की रिटर्न अगर अलग है, रिस्क फ्री तो बदलता नहीं है, तो फिर तो अगर ये सिक्योरिटी का रिटर्न प्रीमियम होता तो दोनों तो अलग अलग आना चाहिए था। देखो दोनों जब सेम होना तो मेरा मानना यह है कि R M minus R F को ज्यादा priority they, R M minus R F security wise यानी कि म्यूचुअल फंड वाइज नहीं बदलता है, तो चाहे वो स्मार्ट हो चाहे वो ग्रोथ हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, R M minus R F दोनों के लिए सेम रहेगा और दोनों सेम है। तो मेरा मानना यह है कि इस क्वेश्चन के अंदर इसको क्या लेके चलना, मार्केट का प्रीमियम लेके चलना, यानी कि R M minus R F लेना, ये ज्यादा समझदारी है। अब देखो एक इक्वेशन ये बन गया, इसमें भी बीटा और आर एफ है, इसमें बीटा और आर एफ है, इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो आपका क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बन जाएगा। इसमें बीटा भी निकल के आ जाएगा, सारा आ जाएगा। तो इस तरीके का एक क्वेश्चन था, बस ध्यान क्या रखना है इसकी बेसिस पे ये 8.6% है। क्वेश्चन हमने ऑलरेडी यहाँ पे सॉल्व कर दिया होगा आपको। हाँ जी, मैंने यहाँ पे जो सॉल्व किया ना सारे को डेसिमल में लेके, आप परसेंटेज में लेके करिए, कोई दिक्कत नहीं है। देख लो 200 मैंने इक्वेशन यहाँ पे सॉल्व नहीं किया, आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, सॉल्व करना मैंने सिखा रखा था। ये पोर्टफोलियो का क्वेश्चन नंबर 4.1 हमारे बुक का मैंने आपको इसमें भी बता रखा था। इस क्वेश्चन में ध्यान रखने वाली बात क्या था, ये वेरिएंस दे रखा है आपको डेसिमल में और यहाँ पे आपको जो स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा है परसेंटेज में, तो आप इसको 0.14 लेके क्वेश्चन सॉल्व करना, ये इसकी आपको ध्यान देने वाली बात है। तो 0.14 मल्टीप्लाई, हाँ बस 0.14 लीजिए, ये मत लीजिए, क्वेश्चन सॉल्व करिए, कुछ भी नया इस क्वेश्चन के अंदर नहीं है। पोर्टफोलियो बीटा कैसे निकालोगे, beta multiply by weight, beta multiply by weight, beta multiply by weight, इस तरीके से आपका आ जाएगा। रेजिडुअल वेरिएंस होता है अनसिस्टमेटिक रिस्क, अनसिस्टमेटिक रिस्क कैसे निकालेंगे, पहले सिस्टमेटिक निकाल देंगे, beta square multiply by market यानी कि 0.14 का जो आपका स्क्वायर करोगे 0.14, तो इससे आपका आ जाएगा variance, no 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 systematic risk, और फिर वो systematic risk beta square multiply by market का वेरिएंस ये आपका आ गया सिस्टमेटिक, और ये सिस्टमेटिक अगर इसमें से हटा दोगे तो वेरिएंस याद रखना है स्क्वायर टर्म में देना है, सारे डेसिमल में आंसर दे देना, कोई दिक्कत नहीं है। ये रहा देखो, ये मैंने निकाल दिया, ये पहले हमारा आ गया सिस्टमेटिक, इसमें से जब हमने वेरिएंस हटा दिया तो ये क्या आ गया बताइए, residual variance. Sharpe index model में क्या करते हैं बताइए, वेरिएंस जो निकालना होता है आपको वो निकालते हैं हम लोग सिस्टमेटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो और plus unsystematic risk of portfolio. Systematic risk कैसे निकालते हैं बताएं। सिस्टमेटिक रिस्क निकालने के लिए हम लोग, मैंने बताया था ना कि सिस्टमेटिक रिस्क को वेटेड एवरेज नहीं करते हम लोग, हम लोग क्या करते हैं बीटा के रास्ते से जाते हैं। तो पहले बीटा निकालना पोर्टफोलियो का, इसको स्क्वायर करना और मार्केट की वेरिएंस यानी कि ये जो पॉइंट वन फोर है, फॉर्मूला यही यूज करेंगे, बस बीटा ले लेना है आपको किसका, पोर्टफोलियो वाले। तो ये देखिए बीटा हमने पोर्टफोलियो का निकाला था ना ऊपर, ये रहा पॉइंट सिक्स एट, तो बीटा पोर्टफोलियो मार्केट का वेरिएंस, ये आपका पोर्टफोलियो आगे किसका बताइए, सिस्टमेटिक का। और अनसिस्टमेटिक रिस्क कैसे निकालते हैं, unsystematic risk of A weight of A का square, unsystematic risk of B weight of B का स्क्वायर, सीधा वेटेड एवरेज होती है ना, तो ये देखो सीधा वेटेड एवरेज हमने कर दिया, अनसिस्टमेटिक वेट ऑफ ए का स्क्वायर, क्योंकि ये सब में इसमें वेट स्क्वायर जाता है, याद रखना अनसिस्टमेटिक सिस्टमेटिक के सारे कैलकुलेशन स्क्वायर में जाती है। ये भी आपका डेसिमल है लेकिन है स्क्वायर टर्म में, तो ये आपका अनसिस्टमेटिक आ जाता है, अनसिस्टमेटिक और सिस्टमेटिक ऐड कर दिया तो हमारा टोटल वेरिएंस आ गया। ये वेरिएंस आ रहे हैं शार्प इंडेक्स के हिसाब से। और हैरी मार्क्विज ने क्या बोला बताइए, A plus B plus C का होल स्क्वायर, तीन सिक्योरिटी है इसमें, A plus B plus C का होल स्क्वायर। इसके बेसिस पे जाओगे, मैंने बताया था शार्प इंडेक्स और हैरी मार्क्विज दोनों से निकाला गया पोर्टफोलियो वेरिएंस इक्वल होता है, लेकिन अभी के केस में इक्वल इसलिए नहीं होगा क्योंकि ये दिया गया कोवेरिएंस आपका सही नहीं है, क्योंकि याद आ रहा होगा आपको कोवेरिएंस का एक और फार्मूला मैंने क्या बताया था, बीटा जो होता है, जैसे मान लीजिए BG, beta BG multiply by क्या कहते हैं बीटा बीजेड और मल्टीप्लाई बाई मार्केट की वेरिएंस से कोवेरिएंस आता है। आप देखो बीटा कितना है इसका point four zero, multiply by beta BZ कितना है one point two zero, multiply by market का वेरिएंस यानी कि पॉइंट वन फोर का स्क्वायर। आप देखो निकाल के कितना आ रहा है, point four multiply by one point two multiply by point one four multiply by point one four is equal to, ये देखो पॉइंट जीरो जीरो नाइन फोर आ रहा है, लेकिन आपका दिया गया कोवेरिएंस ही है। ये जो गिवन कोवेरिएंस है सही नहीं होने की वजह से आपकी ये दोनों में आंसर आपका डिफर कर रहा है। अदरवाइज शार्प इंडेक्स मॉडल से निकाला गया ये दोनों आंसर आपका मैच होना चाहिए था, लेकिन बदल इसलिए रहा है क्योंकि ये जो कोवेरिएंस का वैल्यू दिया गया वो ठीक नहीं है। अगर ये वाले कोवेरिएंस वाले वैल्यू जो आप निकाल के यूज करोगे तो उससे दोनों मेथड से आपके आंसर क्या आता है, सेम आता है। इस पे भी हमने क्लास में क्लास में सॉल्व नहीं किया था, लेकिन इसका हिंट जरूर दिया हुआ था क्योंकि 4.1 आपके रजिस्टर पे भी लिखा हुआ है, जाके चेक करिए। और उसमें मैंने स्पेसिफिकली यही लिखा रखा है कि ये वाले पॉइंट को आपको ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन डेरिवेटिव का क्वेश्चन नंबर सेवन का ही, अगेन क्वेश्चन क्लास में सॉल्व किया हुआ है, लेकिन हाँ क्वेश्चन में दिक्कत थे। दिक्कत क्या था आपको याद करिए, ये आपका डेरिवेटिव का क्वेश्चन है। डेरिवेटिव का क्वेश्चन है, क्या निकालने को बोला है इसमें बताइए। इसमें बोल निकालने को बोला है बीटा पोर्टफोलियो। चलिए एक काम करते हैं, बीटा पोर्टफोलियो निकालने को बोला है तो मुझे बताइए मार्केट का वैल्यू से आप क्या करोगे, वेट निकालोगे, वेट को बीटा से मल्टीप्लाई करेंगे, वेटेड एवरेज आ जाएगा। तो ये देखो वेटेड एवरेज आपका पहले यहाँ से आपका बीटा आ गया, ठीक है, बात खत्म। अब बोला है कि theoretical value of Nifty future बताइए। अब आपको याद है सीएमए इंस्टीट्यूट हमेशा आपका कॉन्टिन्यूस कंपाउंडिंग यूज करता है, और देखो एक्सपोनेंशियल का वैल्यू गिवन है तो ये कहीं ना कहीं इनडायरेक्ट हिंट है कि आपको कॉन्टिन्यूस कंपाउंडिंग को यूज करना है, यानी कि ये आपको कॉन्टिन्यूस कंपाउंडिंग यूज करना चाहिए। अब आप मुझे बताइए ये काम हुआ का है, कब है, फर्स्ट जनवरी को, ठीक है, और आपका जो फ्यूचर है कब का है बताइए, ये फेब्रवरी फ्यूचर है। तो हम बोल सकते हैं कि फर्स्ट जनवरी को अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट एंटर किया जाए और फेब्रवरी में, तो हम लास्ट थर्सडे तो ढूँढने जाएंगे नहीं, है ना। तो अब मुझे बताइए उस केस में हम लोग क्या करेंगे, हम मान लेते हैं last date of the month, तो उस केस में हमारा 28 फरवरी अगर बनता है तो ये डेट आप काउंट करोगे तो आप मंथ भी ले सकते हो, ठीक है। मान लीजिए एक मिनट के लिए टू मंथ अगर मैं ले लूं और इसको मान लूं कि ये कॉन्टिन्यूस कंपाउंडेड रेट है, तो दिक्कत क्या आएगा थोड़ा ध्यान से देखिएगा। हमें पता है कि क्या करते हैं फ्यूचर वैल्यू के अंदर, बट टाइम वैल्यू तो ऐड करते हैं। स्पॉट रेट चाहिए, स्पॉट रेट निफ्टी का आपको नहीं दे रखा है, या निफ्टी का आपको क्वेश्चन सॉल्व किया हुआ है, फालतू का हम डिस्कशन कर रहे हैं, मैं क्या करूँ मैं, ठीक है, वैल्यू बस अलग है। Five thousand nine hundred multiply by five thousand nine hundred multiply by e की पावर आर टी होना चाहिए, ठीक है, ई की पावर आर टी क्योंकि एक्सपोनेंशियल की वैल्यू दे रखा है। और रेट जो हम लोग लेंगे थोड़ा देर के लिए, एक मिनट के लिए हम लोग रेट ले लेते ले सकते हैं पॉइंट वन जीरो फाइव। लेकिन यहाँ दिक्कत क्या है देखना, क्वेश्चन के अंदर जो लॉग दिया है ना, ये दिए हुए लॉग आपको याद है ना, ये सीए वाले की क्वेश्चन थी, एक्सक्लूसिव सीए वाले की क्वेश्चन जिसमें मिस्टेक हो रखा था स्टार्टिंग में, उसी चीज़ों को आपको कॉपी पेस्ट करके दिया। ये लॉग इस बात का हिंट देता है कि देखो जी ये जो है ना, ये है आपका एनुअल कंपाउंडेड, याद आ रहा है कुछ, ये है आपका एनुअल कंपाउंडेड वैल्यू, ठीक है। लेकिन कॉन्टिन्यूअस कंपाउंडेड चाहिए तो हमने आपको इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट बताया था टाइम वैल्यू के अंदर कि अच्छा एनुअल कंपाउंडेड रेट में आपकी एक साल में इंटरेस्ट प्रिंसिपल पे ऐड होती है, लेकिन कॉन्टिन्यूअस कंपाउंडिंग के अंदर हर मिनट इंटरेस्ट प्रिंसिपल पे ऐड होती है, तो कॉन्टिन्यूअस कंपाउंडिंग की अमाउंट ज्यादा हो जाता है। तो हम कहते हैं एनुअल कंपाउंडिंग की फ्यूचर वैल्यू और कॉन्टिन्यूअस कंपाउंडिंग की फ्यूचर वैल्यू दोनों इक्वल हो जाए तो वो हमारा इफेक्टिव रेट बनता है। तो हमने बोला अच्छा कॉन्टिन्यूअस कंपाउंडिंग में जो फ्यूचर वैल्यू बनता है ई की power R T is equal to, अगर एनुअल कंपाउंडिंग होता तो one plus point one zero five, ये इक्वल करके आपको यहाँ से रेट को कॉन्टिन्यूअस में कन्वर्ट करना है और उसके लिए ये लॉग का वैल्यू दे रखा है, यानी कि आपको एनुअल कंपाउंडेड रेट गिवन है, पहले कॉन्टिन्यूअस कंपाउंडेड रेट निकालोगे, यानी कि हमें रेट नहीं मालूम है लेकिन टाइम फ्रेम वन पता है 1.105। अब मुझे बताइए आर का वैल्यू निकालना है, तो हमने बोला दोनों तरफ लॉग लगाइए, ठीक है, और लॉग में नेचुरल लॉग लगाएंगे, ई की power r is equal to log 1.105। Hope आपको याद आ गए। ये देखो इसी लॉग का वैल्यू आपको यहाँ पे दे दिया गया है, ठीक है, और इससे आपको क्या हो जाएगा, यहाँ से आपको पता है कि ई की पावर ए के पावर बी हो अगर, तो लॉग कैसे आता है, r multiply by log e, और आपको पता है इस लॉग का बेस भी ई है और निकालना भी है, ई की वैल्यू होती है 2.71828 एक्सपोनेंशियल, तो लॉग ई का वैल्यू होता है वन, तो ये बन जाएगा आपका वन, ठीक है। तो जो आपका रेट निकल के आ जाएगा, रेट निकल के आ जाएगा ये पॉइंट जीरो नाइन नाइन एट। तो यही चीज हमने यहाँ पे करके दिखा रखा है, लिख के भी दिया हुआ था। ये देखो सॉल्व करना, सॉल्व करना 9.98%। तो जो ये ई की पावर आर टी जो यूज करोगे ना point zero nine nine eight multiply by, अब आप यहाँ पे टू डिवाइडेड बाई ट्वेल्व यूज कर सकते थे क्योंकि टू मंथ का फ्यूचर है, लेकिन क्वेश्चन में बोला गया है use 365 days in a year, तो 365 डेज इन अ ईयर बोला गया है तो डेज काउंट करना चाहिए। और डेज काउंटिंग में मैंने क्या बताया था आपको, म्यूचुअल फंड के केस को छोड़ दिया जाए तो स्टार्टिंग डेट लेते हैं, एंडिंग डेट नहीं लेते हैं। तो जनवरी में 31 डेज और फरवरी में 27 डेज, तो 31 प्लस 27 ये आपका बनता है 58 डेज। तो यहाँ पे 58 डेज डिवाइडेड बाय 365 बनेगा, तो इस केस में 5900 मल्टीप्लाई बाय 0.0998 मल्टीप्लाई बाय 58 डिवाइडेड बाय 365, ये बनता है एक्सपोनेंशियल का वैल्यू 0.0158586। अब देखो यही वाले वैल्यू आपको यहाँ पे दिया गया होगा। ये देखो एक्सपोनेंशियल ये जो वैल्यू है ये आपको दे रखा था, यही वैल्यू आपको बनता है। इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो आपका वैल्यू आ जाएगा। तो ये रहा सजेस्टेड, आप इसको चेक कर लीजिएगा। ये रहा देखो ये वैल्यू, इतना आपका आंसर आता है। ओके, और बाकी इसमें हेजिंग है, कितना कॉन्ट्रैक्ट हेज करोगे तो हेज कितना करेंगे बताइए, जितना आपका कॉन्ट्रैक्ट उसमें उसका वैल्यू बनता है पोर्टफोलियो का, तो पोर्टफोलियो का वैल्यू टोटल इतना था 18854, कितना था 18854860, इसको डिवाइडेड बाय मल्टीप्लाई बाय बीटा और ये divide by value of one contract, ये टोटल बनता है 13.34, यानी कि इधर 13 कॉन्ट्रैक्ट और आपका 14 कॉन्ट्रैक्ट जो ये आपका बन जाएगा। और इसमें फिर बीटा बढ़ाने घटाने के लिए बोला गया है, तो चेंज इन चेंज इन जितना आपका बीटा बनता है उससे आपका बन जाएगा। तो चेंज इन बीटा लेके और यहाँ से क्या हो जाएगा आपका ये निकल के आ जाएंगे, इसमें भी आपका 4 कॉन्ट्रैक्ट आपका बनता है।
ये भी क्वेश्चन डेरिवेटिव का है, question number 16 D delta hedging के, क्योंकि डेल्टा मेथड लिख के दिया है आपको बाइनोमियल मॉडल के अंदर। इसके अंदर क्या करता है याद करिए, एक पोर्टफोलियो क्रिएट करते हैं। पोर्टफोलियो क्रिएट करने के लिए कितना नंबर ऑफ शेयर खरीदते हैं बताइए। हेज रेशियो, हेज रेशियो कैसे निकालते हैं, change in pay off divide by change in market price. देखो क्वेश्चन में बोला गया है आज की प्राइस हमारा 540 है, ये बढ़ के कहाँ जाने वाला है बताइए, 600 पे, घट के कहाँ आने वाला है 480 पे। अगर आपका स्ट्राइक प्राइस जो है ये आपका 510 का स्ट्राइक प्राइस दे रखा है अगर आपको, तो पता है कॉल ऑप्शन अगर है ये call option call option call option call option call option call option ही होगा, कॉल ऑप्शन ही है इसमें। तो मुझे बताइए पे ऑफ कितना बनता है, अगर मार्केट ऊपर गया तो एक्सरसाइज होगा 90 रुपीज़ का पे ऑफ, मार्केट नीचे गया लैप्स हो गया। तो मुझे बताइए ऑप्शन डेल्टा कैसे निकालते हैं, डेल्टा जो निकालते हैं हम लोग चेंज इन पे ऑफ यानी कि 90 divide by change in market price, तो 600 माइनस 480 जो आपका बनता है 120, तो 90 डिवाइडेड बाय 120 जो है ये आपका वैल्यू आ जाएगा। तो 90 डिवाइडेड बाय 120 आपका बनता है 0.75। आपको याद आ रहा होगा 0.75 शेयर खरीदोगे, फिर आप एक्सपायरी पे पहुंचोगे, एक्सपायरी पे आपके पास दो चीज़ होगा, कॉल राइट किया होगा और फिर आपने 0.75 शेयर खरीदा होगा। हाई प्राइस और लो प्राइस दोनों केस में, हाई प्राइस और लो प्राइस दोनों केस में आपका इन्वेस्टमेंट का वैल्यू निकालना है, क्योंकि मार्केट अगर ऊपर चला गया तो पे ऑफ आपको पे करना पड़ेगा 90। तो देखना दोनों केस में आइडेंटिकल सिचुएशन मैनेज होती है, उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। और हमेशा कॉन्टिन्यूस कंपाउंडिंग यूज किया करो आप लोग डेरिवेटिव के चैप्टर में, तो ये आपका प्रेजेंट वैल्यू आ जाएगा। अब आपको पता है कि ये प्रेजेंट वैल्यू जितना आया है और जितना आपको शेयर खरीदने के लिए पैसा चाहिए, पॉइंट शेयर खरीदना था 0.75, ये गड़बड़ हो गया कुछ, आपको ये होना चाहिए 0.75, ठीक है। तो 540 मल्टीप्लाई बाय 0.75 ये आपका आ जाएगा, ये अमाउंट सही है, ये आपका वैल्यू गलत था तो ये आपको चेक कर लीजिएगा, ठीक है, करेक्शन कर लीजिएगा आप लोग। तो 0.75 आपका ये वाले वैल्यू बनता है, आ, ये नहीं रहेगा तो ये आपका बताइए 405 आ गया। तो 405 आपको शेयर खरीदने के लिए लगाना है, इतना पीवी बनता है, ये आपका पचास रुपये का प्रीमियम आ जाता है। इस मेथड से आपको कॉल का प्रीमियम निकालना था। पुट कॉल पैरिटी मेथड में क्या करते हैं, कॉल का प्रीमियम जो हमने ऑलरेडी निकाला है उसको ऐड कर देंगे पुट के वैल्यू के अंदर। तो ये देखो ये 50.36 ऐड कर देना किसमें, जितना आपका पुट का वैल्यू बनता है उसमें, तो ये आपका पुट कॉल पैरिटी मेथड से आ जाएगा। और अगर analyse the expected value of the option and check stock price at the end of three month, analyse the expected value of option, value of option and the stock price at the end of three month. Stock price कितना होगा, स्टॉक प्राइस का तो जो प्रोबेबिलिटी, इन दोनों को प्रोबेबिलिटी को यूज करके जो प्रोबेबिलिटी आपने निकाला है उससे इसको एवरेज कर दीजिए तो स्टॉक का एक्सपेक्टेड वैल्यू आ जाएगा। ये देखो ये जो हमारा दो प्राइस था ना, आ, दोनों प्राइस का सीधा एवरेज कर देना, सिक्स ये रहा, एवरेज कर दिया फाइव टू फिफ्टी टू आ गया। और ऑप्शन की एक्सपेक्टेड वैल्यू पूछ रहा है तो पे ऑफ को एवरेज करेंगे 90 मल्टीप्लाई बाई ये और जीरो मल्टीप्लाई पॉइंट फोर, ये आपका वैल्यू आ जाएगा। होप ये भी आपका क्लियर हो जाता है। ये क्वेश्चन फॉरेक्स का 8.3 है ना, क्वेश्चन नंबर, इसको हमने क्लास में तो सॉल्व नहीं किया लेकिन आपको ठीक है इसको डिस्कशन कर देता हूँ। क्या इसमें देखिए मतलब ये होमवर्क सीरीज का क्वेश्चन था, सॉल्यूशन तो आपको दिया गया था लेकिन क्लास में हमने इस पर डिस्कशन नहीं करा था। तो ये देखिए एग्जिस्टिंग प्लांट इन नेपाल, क्या नाम कैसे कैसे रखा है, Ziston limited and Indian MNC, Indian MNC is executing a plant in Nepal, it has raised 600 billion, half of an amount will be required after six month. नहीं, ऐसा क्वेश्चन हमने एक सॉल्व किया हुआ है क्लास में भी किया हुआ है, कोई बात नहीं। इसमें दो क्वेश्चन था, आ, शायद 8.3 का हमने रेफरेंस डाल दिया लेकिन क्लास में हमने सॉल्व करने के लिए भी रख लिया है। Half of the amount will be required after six months time, छः महीने बाद आपको कितना चाहिए बताइए? सिक्स मंथ बाद आपको चाहिए इसका 50% यानी कि 300 बिलियन। ओके जी, अब कह रही कि Ziston limited is looking for an opportunity to invest this amount for a period of six month, यानी कि आपको जो जरूरत था 300 बिलियन की, तो आपके पास जो 600 है, इट हैज रेज्ड 600। आज आपने 600 बिलियन जो रेज किए हो, जिसमें से आपको executing a plant in the it has raised इतना billion, half of the amount will be required after six month, looking for opportunity to invest this amount for a period of six month. ठीक है, तो ये जो आपको 300 बिलियन तो जरूरत पड़ेगा ही पड़ेगा, तो फर्स्ट प्लस आपके पास कितना रहा 300 बिलियन, तो इसको आप इन्वेस्ट करने का अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हो। आपके पास दो अपॉर्चुनिटी है, एक यूके की अपॉर्चुनिटी है, एक यूरोप की अपॉर्चुनिटी है। यूरोप में ट्रेजरी बिल है और यूके में आपका एक इंडेक्स फंड है। ठीक है, इंडेक्स फंड तो होप आपको समझ में आता है, वहाँ के म्यूचुअल फंड जिसको हम पैसे देंगे और वो सिर्फ इंडेक्स में लगाएगा पैसे। Okay, income from stock lending, यानी कि इंडेक्स फंड ने अपना कुछ स्टॉक किसी को लेंड किया होगा, एसएलबी पढ़ाया था मैंने आपको, स्टॉक लेंडिंग एंड बोरोइंग, उसके अंदर इतने पैसे रिसीव करता है। डिस्काउंट ऑन द इन्वेस्टमेंट, ये जो पैसे स्टार्टिंग में लगाया होगा उसमें से इतने रुपये वैल्यू गिर गया होगा उनका शेयर का वैल्यू। एक्सचेंज रेट स्पॉट पे दे दिया, एक्सचेंज रेट दे दिया छः महीने बाद का। याद रखना ये जो रेट दिया जा रहा है एक पाउंड का तो होगा नहीं, क्योंकि पाउंड और रूपी में रूपी हमेशा वीकर है, पाउंड हमेशा स्ट्रॉन्गर है। तो ये जो रेट आपका होगा rupee one equal to pound zero point zero zero nine nine, ये चीज़ याद रखना। और यहाँ पे आपका है rupee one equal to euro zero point zero one one, ये चीज़ याद रखेंगे। यहाँ पे again rupee one equal to euro zero point zero one one, अच्छा छः महीने बाद भी सेम रेट है, ओके, यहाँ पे थोड़ा सा बदल रहे हैं आपका। कहते हैं you as an investment manager suggest a suitable option to be considered which is economical to the company. Company को कौन सी इकोनॉमिकल बनता है, क्या करोगे, एक सिंपल सी कहानी है। देखो आपके पास 300 बिलियन है, सीधा जाओगे यूके में लेके, यूके में पाउंड में कन्वर्ट करा लो, कितना पाउंड बनता है चेक कर लो। यहाँ पे जब आज लेके जाओगे तो आज आप ऐसे सोचना, देखो फटाफट, आप इंडिया में हो, आप जाओ यूके, ठीक है, स्पॉट रेट पे कन्वर्ट करके पैसे लेके जाओ, वहाँ पे इन्वेस्ट करा हुआ अमाउंट में से थ्री परसेंट गिरा देना उस अमाउंट को, जितना वैल्यू बनेगा उसमें से थ्री परसेंट हटा देंगे जितना आएगा। फिर उसमें दो डिविडेंड रिसीव हुई है इंडेक्स फंड का, हाँ जी, दो वैल्यू उसमें ऐड कर देना। क्या क्या ऐड करोगे, इनकम, ये आपका दोनों मिला के पॉइंट वन थ्री, ये सारा यू जीबीपी में याद रखना, पाउंड में point one three six five plus point double zero six five, ये बनेगा आपको पॉइंट वन फोर थ्री ऐड कर देना। चलो एक काम करता हूँ, मैं कर ही दे रहा हूँ ना। स्पॉट रेट है आपका कितना बताइए, इतना पैसे कितना लेके जा रहे हो, सिक्स हंड्रेड बिलियन। क्या है आपके पास से सिक्स हंड्रेड बिलियन रुपी है, तो पाउंड तो कम बनेगा ना, कम कैसे होगा, मल्टीप्लाई करके। ओके, तो सिक्स नहीं थ्री सिक्स हंड्रेड नहीं भाई, थ्री हंड्रेड ही करना पड़ेगा ना हमें, थ्री हंड्रेड ना हमारे पास सरप्लस है, थ्री हंड्रेड मल्टीप्लाई बाई है ना, three hundred multiply by point double zero nine nine, ये आपका टू पॉइंट नाइन सेवन, याद रखना। हम लोग क्या करेंगे, टू पॉइंट नाइन सेवन पाउंड पैसे लगाएंगे उधर, ये थ्री परसेंट इसका वैल्यू गिर जाएगा, माइनस थ्री परसेंट डिस्काउंट हो जाएंगे और plus point one four three add हो जाएगा। हमारे एंड में जो वैल्यू बनेगा ना, टोटल जो एंड की वैल्यू बनेगा वो बनेगा three point zero two three nine. अब ये पैसे वापस लेके आएंगे फॉरवर्ड रेट से, फॉरवर्ड रेट है हमारा इतने का, अगेन ये रूपी वन का रेट है पाउंड में। अब हमारे पास पाउंड अवेलेबल है, हम रूपी में कन्वर्ट करें, अमाउंट ज़्यादा आना चाहिए, डिवाइड करेंगे इस अमाउंट को इस रेट से डिवाइड करेंगे तभी बात बनेगी। तो डिवाइडेड बाई पॉइंट जीरो वन ये अमाउंट बन गया हमारे पास, ये आ गया three zero two point three nine, ठीक है, three zero two point three nine, ये देखो three zero two point three nine, three zero two point three nine मैंने क्या करा भाई, अच्छा पूरा थ्री हंड्रेड लिया ना बिलियन, हाँ तो थ्री हंड्रेड बिलियन लिया है तो ये पूरा थ्री हंड्रेड ही होना चाहिए था ना। अच्छा ये तो जीबीपी में था, ओके ओके ये रहा three zero two point three nine, okay hope आपको समझ में आ गई बात। ये का अमाउंट निकल के आ गया। ऐसे एग्जैक्टली किसके लिए निकालोगे, यूरोप के लिए, और फिर दोनों को कंपैरिजन करोगे। ये देखो इधर से आओगे थ्री जीरो टू, इधर से जाओगे तो थ्री हंड्रेड इलेवन, ये आपके लिए बेनिफिशियल है, यानी कि आपको उधर पैसे लगाना चाहिए। लास्ट क्वेश्चन है ये, हाँ जी, इसके बाद लास्ट क्वेश्चन। चलो ये क्वेश्चन आ गया ट्वेंटी का, ये क्लास में सॉल्व करा हुआ है, ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन क्लास में सॉल्व किया हुआ था, दो तीन क्वेश्चन ही ऐसे थे जो आपको होमवर्क सीरीज का था, एक भी क्वेश्चन नया नहीं, और उसमें से ज़्यादा से ज़्यादा एक्सक्लूसिव सीए वाले क्वेश्चन थे। हाँ ये मैं मानता हूँ, ठीक है। मैं कह तो रहा हूँ कि अगर थोड़ा सा मेहनत करके गए रहोगे ना तो सेवेंटी एटी मार्क्स इसमें एटी प्लस के लाने के लिए कोई दिक्कत नहीं होता है। लेकिन होता क्या है, बुरा मत मानना, छोड़ो। सीएमए स्टूडेंट की सबसे ज़्यादा दिक्कत यह है कि उनकी आदत हो गई है सिलेक्टिव होके पढ़ने की, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पढ़ेंगे, ठीक है, और सीए वाले क्वेश्चन को ध्यान नहीं देना, ये सबसे बड़ी दिक्कत है सीएमए वालों की। याद रखना आपके एग्जाम में जब भी कोई नया क्वेश्चन डाले जाते हैं वो सीए का ही डालते हैं, इसीलिए आपके पास कोई चॉइस नहीं, सारे के सारे करने पड़ेंगे, कोई इशू मतलब कोई चॉइस नहीं, और कोई इंपॉर्टेंट सिलेक्शन करके मत पढ़ा करो, ठीक है। चलो वापस आइए, क्वेश्चन तो ऑलरेडी सॉल्व किया हुआ है। Export oriented unit invoices in currency in the importer, it is expecting a receipt of 2,40,000। याद रखना स्वदेशी लिमिटेड है, invoices currency in the importer यानी कि एक्सपोर्ट ओरिएंटेड उसके पास इतना रिसीट होने वाला है, गॉट एक्सपोर्टेड ऑन फर्स्ट यानी कि फर्स्ट अगस्त को goods exported on first May 2023, sorry receive होगा इतना अगस्त को, एक्सपोर्ट किया है फर्स्ट मई को। अच्छा कुछ सिचुएशन क्या बन रहा है, फर्स्ट मई को एक्सपोर्ट किया है, कहीं वो तो क्वेश्चन नहीं जो मिस्टेक वाले उठा के डाल दिए यहाँ पे, देखते हैं। और हमारे पास आ कर है क्योंकि यही क्वेश्चन उसमें भी आया था, सी ए मई 2023 में सीए वालों को भी आया था जिसमें मिस्टेक कर दिया था। और पैसे कब आ रहे, फर्स्ट मई को, क्या चल रहा है, फर्स्ट मई को, फर्स्ट अगस्त को रिसीव हो रही है ना, ठीक है जी, फर्स्ट अगस्त को, ओके। तो 5 और 8 थ्री मंथ का टाइम फ्रेम है, ओके जी, थ्री मंथ का टाइम फ्रेम है। The following information is available on first May को, और भी कुछ कॉन्ट्रैक्ट साइज याद रखना। अब आपको पैसे रिसीवेबल है 2,40,000, ये आपका इनवॉइस अमाउंट है, ये रिसीवेबल है, याद रखना। ये जो आपका स्वदेशी लिमिटेड है ना, इस स्वदेशी के पास पैसे कब आना है बताइए, इनके पास पैसे आना है 2,40,000 आना है फर्स्ट अगस्त को, ये डॉलर में आना है, ये बैंक में जाता, बैंक में जाके, ठीक है, ये डॉलर देते, यहाँ से रूपी लेके आते, मतलब डॉलर इसको बेचना था। लेकिन जो कॉन्ट्रैक्ट साइज दे दिया रूपी का, इसका मतलब सिंपल से उस मार्केट में रूपी ट्रेड हो रहा है, यानी कि रूपी ट्रेड होने वाले मार्केट कौन से बताए, रूपी ट्रेड होने वाले मार्केट जो है ना, ये बैंक तो खैर है नहीं, आ, ये चला गया एनवाईएससी में, ऐसे समझ के चलो न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में रूपी ट्रेड होता है, याद रखना, ठीक है। तो रूपी ट्रेड हो रहा है, इसीलिए रूपी में बात करना होगा। इस क्वेश्चन के अंदर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में तो कुछ है ही नहीं, जो भी दिक्कत है सारे के सारे दिक्कत आपको करेंसी फ्यूचर में है। तो हम लोग क्या करते हैं, फ्यूचर ये देखो स्वदेशी को बाई करना है तो रूपी फ्यूचर बाई करेगा, कब का बाई करेगा, अगस्त के लिए बाई करेगा। तो ये देखो, हाँ यही तो दिक्कत है। अच्छा यही मिस्टेक जो सीए वालों ने मिस्टेक किया था, भाई सेम क्वेश्चन उठा के डाला है, एज इट इज क्वेश्चन उठा के डाला है आपका। जो सीए वालों ने जो जो मिस्टेक किया था वो वो मिस्टेक आपके भी एग्जाम में पूछा गया है। हे भगवान क्या चल रहा है ये। ये मैंने आपको मई 2023 का सीए वालों का मैंने वो ओपन कर लिया है सजेस्टेड, ठीक है। इसमें मिस्टेक क्या था मैं बता दूं, देखो एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन पूछा है, two lakh forty thousand, first अगस्त 2022, फर्स्ट मई 2022, देख रहे हो आप। यहाँ देखो मई जुलाई, मई जुलाई और अगस्त, यहाँ कुछ मिस्टेक था, एग्जैक्टली यही मिस्टेक आपके पेपर में भी कॉपी पेस्ट हुई है। अरे नालायक, कम से कम एक बार तो देख लेते कि इसमें मिस्टेक था कुछ। हे भगवान, चलो कोई नहीं, वापस आइए। क्योंकि होता क्या है इसमें, होता क्या है इसमें, ये देखो, ये जो आपको रिसीव होना है ना अगस्त में होना है ना, तो अगस्त एंड का आपको यहाँ पे फ्यूचर होना चाहिए था, लेकिन अगस्त का फ्यूचर नहीं दिया है, मई और जून दे दिया है, तो क्वेश्चन ही नहीं बनने लायक है। अब मैं क्या बोलूँ, ठीक है, ये जून नहीं होना चाहिए, क्या होना चाहिए बताइए, अगस्त होना चाहिए। और यही अज्यूम करके क्वेश्चन को सॉल्व कर देना। और हाँ, मार्जिन में फिर ठीक है कि 26,000 का मार्जिन यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने ये जो 31 अगस्त है ना, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट को तो छोड़ो, currency future rate for August not given in question, assume rate given for June will prevail in August. अब क्या करोगे, मजबूरी है, कॉपी पेस्ट किया गया है, उनके साथ मिस्टेक हुई थी, सीए वालों ने मिस्टेक करा था, एग्जैक्टली वही मिस्टेक जो है ना ये आपको भी यहाँ पे दे दिया है। कोई नहीं, क्या कर सकते हैं, ऐसे ही चलते रहते। आ, इसमें से मैंने अभी देखा था एक और क्वेश्चन जो अभी हमने देखा था ना, exactly as it is question, ये आपका जो भी फॉरेक्स वाले क्वेश्चन था ना, वो भी मई 2023 में आया हुआ था। यानी कि मई के क्वेश्चन पेपर उठा के आपको 2-3 डाल दिया, यानी कि रिसेंट एग्जाम वाले क्वेश्चन आपको एक बार देख के जरूर जाना चाहिए। मुझे तो ये देखो, ये देखो मई 2023 में ये भी क्वेश्चन डाला था जो अभी अभी हमने देखा ना, वो इन्वेस्टमेंट यूके में करना है यूरोप में करना है, वो वैल्यू देखो, वो क्वेश्चन भी आपको पूछा था। इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ ना कि रिसेंट पास्ट में से आपको कई सारे क्वेश्चन सीए वाले उठा के एज इट इज डाले जा रहे हैं, इसीलिए अभी का जो है ना 2-3 अटेम्प्ट का क्वेश्चन जरूर देख लिया करो आप लोग सीए वालों का, ठीक है। तो हो गया, अब इसमें करना क्या है, इसमें कुछ भी नहीं है, तो रुपी बाई करना है। अब नहीं अवेलेबल है तो इसी को हम लोग अगस्त अज्यूम कर लेंगे, और मार्जिन जो है ना, मार्जिन आप ये अगस्त वाले यही लोगे आप, ठीक है, और बाकी सब कुछ सेम है। इसकी जो लॉस गेन होगा वो लॉस गेन आपका डॉलर में आता है, और डॉलर में जो लॉस गेन आएगा वो डॉलर की जो अमाउंट है उसके साथ क्लब करके फिर आप इसको क्या करोगे, कन्वर्जन कराओगे। ये देखो आपका जो मार्जिन तो हमने अगस्त वाले ही ले लिया, मार्जिन पे आपको आ, ये लॉस गेन आ गए, लॉस गेन क्यों एग्जैक्टली सेम है तो लॉस गेन जीरो हो गया, तो टोटल रिसीट आपका बनता है 240, इससे आपका इक्विवेलेंट अमाउंट निकल के आ जाता है, ठीक है। तो बस इस क्वेश्चन में सिर्फ प्रॉब्लम ये था कि जो मिस्टेक सी ए इंस्टीट्यूट ने किया था वही इंस्टीट्यूट सी एम ए वाले ने भी किया, बाकी सब कुछ सेम है। इसको अज्यूम करके आप क्वेश्चन सॉल्व करके दोगे। अब ऐसा तो है नहीं कि क्वेश्चन छोड़ के आएंगे ना, क्वेश्चन तो सॉल्व करना ही है, तो ये बन जाता है। इसी के साथ जो होता है, और ये जो दो है आपका थियरी है, तो इसी के साथ आपका दिसंबर 2023 का पेपर भी कंप्लीट हो जाता है।
ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक पे।